जी, Aamir Ilyas Rana साहब ने कहा कि जब से मोदी साहब आए हैं, जब से उनकी आमद हुई है, उसके बाद ताल्लुकात भारत पाकिस्तान के ख़राब हुए हैं। इन्होंने कहा कि इमरान खान साहब ने तो बड़ी कोशिशें की हैं, लेकिन सामने से कोई रिस्पांस नहीं मिला और तमाम बातें इंटेलिजेंस एजेंसीज की और न जाने क्या क्या। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि भारत पाकिस्तान के ताल्लुकात को हम जब भी देखते हैं तो हमें 2014 से नहीं देखना चाहिए। 2014 से पहले भी एक हिंदुस्तान था और एक पाकिस्तान भी था। ये दोनों मुल्क उन्नीस में वजूद में आए थे। हमें कहानी को शुरू करना होगा जब महाराजा कश्मीर के साथ पाकिस्तान ने स्टैंड स्टिल अग्रीमेंट किया और उसके बाद उसकी वायलेशन भी की, कश्मीर में ट्राइबल इन्वेजन करके, उसके बाद इंडिया पर अटैक भी किया, उसके बाद पैंसठ की जंग भी हुई है, इकहत्तर भी हुई है, उसके बाद हमारे दरमियान कारगिल की भी एक बहुत बड़ी जंग हुई है। फिर ये देखें कारगिल के बाद में मुंबई के हमले हुए, उड़ी का हमला हुआ और उसके बाद ये पुलवामा के अटैक हुए। तो ये तमाम एक पूरी हिस्ट्री है जिसको हमें you know as a complete उसको पैकेज में देखना चाहिए। एक आइसोलेशन में ये कहना कि जी मोदी साहब की वजह से ये हो गया, I don't think it's a fair analysis. तो मैं ये पूछना चाहता हूँ राणा साहब से कि राणा साहब, वाजपेयी साहब जब लाहौर गए और उसके बाद मैं अभी कुछ वक्त पहले असद दुरानी साहब का इंटरव्यू कर रहा था, तो मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि जब वाजपेयी साहब लाहौर गए तो उसके बाद कारगिल का अटैक हो गया, तो लाहौर डिक्लेरेशन और कारगिल का वॉर, ये तो दोनों बज़ाहिर कॉन्ट्रोडिक्टरी इकदाम हैं। तो इसके लिए क्या हम ये कहें कि हिंदुस्तान को आप ब्लेम करना जायज़ है और would you you know talk about the failure of your own establishment? तो उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो हमारी अपनी गलती है। अब एक I S, एक फॉर्मर डीजी आईएसआई जब ये कहें कि ये हमारी गलती है और उससे पहले एयर मार्शल असगर खान साहब ये कह चुके हों कि तमाम जंगें हमने पहले शुरू की है, तो वो एक हिस्ट्री का बैगेज है जिसको हम जो है अनफॉर्चुनेटली हमें उसको साथ लेके चलना पड़ता है। We can't leave it aside.
अच्छा राणा साहब, आपने मशरकी पाकिस्तान की भी बात की, तो क्या वो बुनियादी तौर पर हमारी गलती नहीं थी कि हमने एक वहाँ इलेक्शन करवाए? आज हर बंदा मानता है जी पाकिस्तान के वो शायद वाहिद फ्री और फेयर इलेक्शंस थे। शेख मुजीब ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी से जीता, उसको हमने इख्तदार देने के बजाय उन बंगालियों का कत्लेआम शुरू कर दिया। और हबीब जालिब ने क्या कहा था, मोहब्बत गोलियों से बो रहे हो, वतन का चेहरा खून से धो रहे हो, गुमा तुमको कि रास्ता कट रहा है, यकीन मुझको कि मंजिल खो रहे हो।
जी।
हम अपनी गलतियों और कोताहियों पर तो तवज्जो नहीं देते और सिर्फ इस बात पे फोकस करते हैं जी कि इंडिया ने उससे फायदा उठाया। तो क्या हमारे हुक्मरानों को ये पता नहीं था कि अगर हम अवाम के मैंडेट का एहतराम नहीं करेंगे तो इंडिया फ़ायदा उठाएगा? और इंडिया में भी आपको पता है एक करोड़ से ज़्यादा रेफ्यूजीज जा चुके थे, जब एक करोड़ से ज़्यादा रेफ्यूजीज दूसरे मुल्क में मौजूद हों, वहाँ के अवाम आपके खिलाफ हो चुके हों, तो फिर आप क्या तवक्को करते हैं ऐसे मुल्क से जिससे आपके ताल्लुकात जो थे कशीदा थे, जिनकी जंगें हो चुकी थीं? तो क्या पाकिस्तान को कोई खुद एहतसाबी करनी चाहिए, कोई इंट्रोस्पेक्शन करनी चाहिए, या इसी ब्लेम गेम में ही रहना चाहिए?
फिर हम सिर्फ ब्लेम गेम पे ही बैठे हुए हैं ना। उसमें बालाकोट में कौन सा मदरसा था? वो फिर ठीक था ना कि जी ये कौवा मरा पड़ा था। उस मिसाइल से जो इंडियन फोर्सेस ने आके मारा और पाकिस्तान के अंदर इंटरनेशनल बॉर्डर को क्रॉस किया। अब ना वो मुतनाज़ा बात थी, जवाब भी मिला और फिर एफ सिक्सटीन का ड्रामा किया गया। अब वो दोनों मुल्कों में कहानी शुरू हो गई ना कि एफ सिक्सटीन तो गिरा नहीं था, वो तो इंडिया अमेरिका अनाउंस कर देता कि हाँ पाकिस्तान का एफ सिक्सटीन गिरा इंडिया में, वो नहीं हो सका। वो सिर्फ वहां अपने लोगों को दिखाने के लिए, पूरा करने के लिए काम किया गया कि हाँ जी आर्जी तौर पे ये भी था ये भी है। हमें सोचना ये होगा कि अगर हम ये प्रोग्राम ये सोच के कर रहे हैं कि हमें रास्ता निकालना चाहिए कि दोनों मुल्कों के अवाम वो किस गुर्बत की उसमें चक्की में पिस रहे हैं, उनके लिए क्या कोई रास्ता निकालने के लिए तैयार होगा या नहीं होगा। अब जो आप अफगानिस्तान में चले जाएं तो वहां पे जो इंडिया कूद के पहुंचा अमेरिका के जरिए क्रॉस करके पहुंचा कि जी किसी भी तरीके से जो गवर्नमेंट चली गई उनके जरिए हम पाकिस्तान के, और वो दहशतगर्दी जो उस फिर उन कॉन्सुलेट से जो पाकिस्तान के बॉर्डर पे अफगानिस्तान में इंडिया ने बनाए, जो दहशतगर्दी हुई, हम फिर कुलभूषण पे भी आ जाएंगे। मैं अब ये पूरी हिस्ट्री आपने सुनाई, मैं भी सुन के बताएं हम आगे कहाँ चले।
अच्छा राना साहब, आपने जो ये सारा बयान किया उस पे फोकस आपका पिछले पाँच छः साल पे है, तो क्या हिस्ट्री जो है वो पाँच छः साल पहले शुरू हुई इन दोनों मुल्कों की? तो क्या पाकिस्तान में ये एहसास मौजूद है कि हमने भी गलतियां की? अब एयर मार्शल असगर खान जैसा रिस्पेक्टेड आदमी जब ये कहता है कि जितनी भी पाक पाक भारत जंगें हुई आगाज पाकिस्तान की तरफ से हुआ, और जब नरेंद्र मोदी जो हैं नवाज शरीफ से मिलने लाहौर आए, उसके बाद क्या हुआ? पठानकोट हुआ और कहा गया मोदी का जो यार है गद्दार है गद्दार है। तो क्या इस रवैये के साथ आप कोई ताल्लुकात में बेहतरी ला सकते हैं? अरविंद, आप क्या कहेंगे इन बात चीजों के बारे में?
जी, मैं सिर्फ इनकी एक बात का जवाब देना चाहता हूँ। उन्होंने कहा ब्लेम गेम में नहीं पड़ते हैं, इन्होंने बहुत सारे ऐसे वाकयात बयान किए और इन तरह एक तरह से ब्लेम गेम ही था। मैं वादा करता हूं कि मैं ब्लेम गेम में नहीं पड़ूंगा। मैं यहीं से ही शुरू करता हूं। ये इन्होंने बड़ी मुस्बत बात की है, आगे की तरफ देखते हैं, ब्लेम गेम में बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। वैसे ये चाहें तो हम हम जो भी प्लेबिसाइट के वादे हैं और वो सारे आगे हम आगे डिस्कस कर लेंगे जब हम मसले के हल की तरफ जाएंगे। नवाज शरीफ साहब ने अभी पिछले साल ही अक्टूबर में जब ये पीडीएम का मार्च हो रहा था, तीन चार बार कौम से खिताब किया लंदन से उनके पहले जो सबसे पहला उनका खिताब था, उसमें उन्होंने क्या बातें कही। उन्होंने कहा कि मैं जब कभी भी अपनी आज़ाद फॉरेन पॉलिसी बनाने की कोशिश करता हूं तो मेरे पीछे ये फौजी जर्नैल आके खड़े हो जाते हैं। ये those were the words of Nawaz Sharif साहब, और मुझे वो काम करने नहीं देते। नवाज शरीफ साहब को हटाने वाले लोगों के बारे में भी बात की जाए, नवाज शरीफ साहब जिस सिंसियरिटी में इंडिया आए, मोदी साहब भी उतनी सी उतनी ही सिंसियरिटी से वो जब अफगानिस्तान गए हुए थे तो उनको उन्होंने फोन किया और ये पूछा कि मियाँ साहब, नहीं, फोन किया नवाज शरीफ साहब ने और पूछा कि मियाँ साहब, सॉरी, फोन किया मियाँ साहब ने और पूछा कि मोदी साहब ये बताएं आप कहाँ हैं? तो उन्होंने कहा जी मैं तो काबुल आया हुआ हूँ। तो उन्होंने कहा अभी तो वापस जाते वक्त आप यहाँ से होते हुए जाइए, घर में शादी है। तो उन्होंने कहा ठीक है जी मैं आता हूँ। और विदाउट किसी नोटिस के या अपने जो सिक्योरिटी के अहलकार हैं उनको पूरी ब्रीफिंग दिए, वो तमाम प्रोटोकॉल्स को दरकिनार करके लाहौर पहुंच गए। वो उससे भी बड़ा जेस्चर है। और ना सिर्फ ये बल्कि मोदी साहब ने खुद ये बयान किया कि कोई भी एक हेड ऑफ द स्टेट दूसरे हेड ऑफ द स्टेट से जब मिलता है उनके हेलीकॉप्टर में बैठ के कहीं नहीं जाता। उन्होंने वो रिस्क भी लिया, वो रिस्क भी लिया, उनके घर भी गए। मोदी साहब का एक एक शिकवा है पाकिस्तान के अवाम से, हुक्मरानों से। उन्होंने कहा कि मैम हम बात करें तो किससे बात करें, वहां पे इलेक्टेड हुक्मरान जो हैं उनसे बात करें, उनकी फौज से बात करें। हमें पता नहीं है कि वहां पे डिसीजन मेकिंग जो है वो कोई पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेटिव जो उनका चुना हुआ है, prime minister in this case, वो कर सकता है कि नहीं कर सकता है। ये सवाल पाकिस्तान की अपनी सियासत के अंदर हर रोज बोला जा रहा है, पूछा जा रहा है, सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर और न जाने किन किन नामों से बुलाया जा रहा है। फॉरेन पॉलिसी किसके हाथ में होनी चाहिए, हमने कभी नहीं देखा कि कोई इंडियन जर्नैल बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करें इंडियन फॉरेन मिनिस्टर के साथ में बैठ के और फिर वहां से वहां से वो बराबर डिक्टेशन लें। शाह महमूद कुरैशी साहब को आसिफ गफूर से लेके लेटेस्ट जो डीजी आईएसपीआर तक सारे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बराबर में बैठ के उनको डिक्टेशन देते हैं। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट बनाती है, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी इंडिया की हुकूमत बनाती है। ये एक ऐसा तस्लीम शुदा फैक्ट है जिसके ऊपर कोई आई डोंट थिंक कोई इसको चैलेंज कर सकता है। तो हम बात करें तो किससे करें, ये राणा साहब बताएं।
जी राणा साहब, राणा साहब आपने अफगानिस्तान में कॉन्सुलेट्स की भी बात की इंडिया के, और पाकिस्तानी मीडिया में मुझे पता है बहुत इस लिहाज से रिपोर्टिंग होती रही है, और किसी ने कहा कि वहाँ चौदह कौंसल खाने हैं, किसी ने कहा छब्बीस हैं, किसी ने पैंतीस कहा। और लेफ्टिनेंट जनरल अब्दुल कयूम जो सेनेटर भी थे पीएमएलएन के, उन्होंने नवाए वक्त में लिखा जी पाक अफगान बॉर्डर पर दर्जनों कौंसल खाने हैं इंडिया के, और एक अखबार ने तो उनकी तादाद पैंसठ तक पहुंचा दी थी। आपकी क्या इत्तला है इस हवाले से?
देखें जी, वो हिस्ट्री हो गया ना कि कॉन्सुलेट से दहशतगर्दी की तरगीब हुई, ट्रेनिंग हुई, मास्टर ट्रेनर आए और वो अब सारे ख़त्म हो गए क्योंकि इंडियंस को जाना पड़ा वहाँ से। इस सेंस में कि वो रिजीम चली गई जिनको ये ट्रेनिंग दे रहे थे अफगानिस्तान के अंदर, जिनको ये चला रहे थे प्रॉक्सी में, और वो सारे के सारे एक्सपोर्ट कर रहे थे दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर।
Sir let's not get into the blame game.
और वो नाम क्या था जी?
चले
टीटीपी का।
मैंने ब्लेम गेम नहीं किया है, आपसे सवाल ये पूछा गया है कि कितने काउंसिल खाने हैं?
मैं
सर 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 मैं आप मेरी बात सुने ना, सवाल शकील साहब कर रहे हैं, जवाब मैं दे रहा हूँ।
कौंसल खाने थे कितने हैं पाकिस्तानी मीडिया में सर?
मैं आपकी बात के बीच में नहीं बोला, आपने ये कहा कि मैं ब्लेम गेम में नहीं जा रहा, लेकिन गुफ्तगू तो आपने भी वही फरमाई ना, सारी की सारी की तो सारी की तो स, तो सारी की सारी गुफ्तगू वहीं चली गई और फिर शकील साहब ने सवाल किया, मैं आपने गुफ्तगू की, मैं तो अभी आऊंगा ना उस तरफ।
मैंने ब्लेम अब जब अब जब आपने कह दिया ब्लेम गेम नहीं करना है, तो I did not blame Pakistan at all.
अभी होस्ट ने एक सवाल किया, मैं इनकी तादाद के ऊपर नहीं जाऊंगा क्योंकि मैंने उसको देखा है, मैंने उसको सफर किया है, मेरे पाकिस्तान ने सफर किया है। एक दुश्मन जो हमारा मुल्क, आप हमें जो मर्जी कहें, लेकिन हमारी रियलिटी ये है कि हम एक दूसरे के दुश्मन हैं, ठीक है। उसके अंदर हमारे मुल्क की सियासत क्या है, हमारे मुल्क के अंदर हुकूमत कौन करता है, वहां पे ट्रेन किसने जलाई थी, वहां पे किसने क्या किया था, मुसलमानों को जलाया था, हम क्या किस किस बात को करें। असल इशू ये है कि क्या सिंसेरिटी से बैठ के, ये कहने की बात है, क्या मकबूजा कश्मीर को जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड पे था, जो मोदी साहब ने आइन अपना बदल दिया, जो दुनिया में वादे किए थे सबको छोड़ के किया ना।
Sir council खाने कितने हैं? I am sorry to से इस तरह से डिबेट नहीं होती। उन्होंने कहा कि ब्रीफली आंसर दें।
अब हमारी और आपकी गुफ्तगू जब होनी है तो वो किसी एक सेट पैटर्न पे होनी है कि जी आप, हमारा मेन कोर इशू क्या है, कोर इशू है कश्मीर, कि मकबूजा कश्मीर पे कब्जा किसका है, उसके प्लेबिसाइट के लिए क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। दोनों मुल्कों को किसी इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन में जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए। मतलब हमें जब तक हम बुनियाद, हम हम किस में फंसे हैं, हमारी बड़ी क्लियर बात है कि जी जब तक आप मकबूजा कश्मीर का मामला क्लियर नहीं करते, आपके और हमारे ताल्लुकात ठीक नहीं हो सकते। हम जितने मर्जी, मतलब General Musharraf के साथ मैं आगरा समिट में गया था, वहां वो किस उससे गए थे कि जी बिल्कुल ठीक है, हमें बातचीत करनी गई चाहिए। एक वो शख्स जिसके पास सारी टोपियां मौजूद थी, जो आर्मी चीफ भी थे, जो सदर भी थे, जो चीफ एग्जीक्यूटिव भी थे, मतलब आप चलें वन टाइम ये देख लें कि जी किससे बात करनी है, वही बात करने के लिए गए थे। और वहां पे क्या हुआ कि प्रेस कॉन्फ्रेंस भी नहीं करने दी आगरा में एंड पे General Musharraf को उस वक्त। मतलब मैं उनके पाकिस्तान के रोल में तनकीद करने वालों में होऊंगा, लेकिन जब मैं अपने सदर के साथ या मेरा सदर कहीं जा रहा हो पाकिस्तान का नुमाइंदगी करते हुए, मैं उसके उस कंडक्ट को देखूंगा कि वो क्यों गया था।
वो गया ना, वाजपेयी यहाँ आए थे तो General Musharraf वहां गए थे, वो इसीलिए गए थे कि बातचीत करके रास्ता निकाला जाए, और वहां पे एकदम एंड कर दिया गया आगरा समिट में और गुफ्तगू खत्म कर दी गई। हमारी तो सारी हिस्ट्री इसी तरह पड़ी हुई है कि एक इधर से आया, एक उधर से चला गया। क्या हुआ? जो आपने पॉइंट अभी उठाया था कि जी वो मोदी साहब कहते हैं मैं बात किससे करूं, वो हमारे सदर पाकिस्तान जो सारी कैप्स मौजूद थी, जो गए थे वो किस लिए गए थे, तो वहां पे किसने उसको खत्म किया, आप मुझे उसका बता दें।
मैं मोदी साहब ने, आप अभी तो कह रहे थे कि मैं हाल ही की हिस्ट्री की बात कर रहा हूं, फिर आप मोदी साहब का हवाला दे के और आप जा रहे हैं वाजपेयी साहब के टेन्योर में। मेरे ख्याल से इनका सवाल सिर्फ ये था कि काउंसिल खाने कितने हैं, जिसके जिसका आपने जवाब दिया नहीं सर।
नहीं सर, मैं नहीं दूंगा उसका जवाब कि मेरा ये, मैं यहाँ हिसाब किताब के लिए नहीं बैठा कि जी आपके बारह थे, आपके चौदह थे, वहां से दहशतगर्दी एक्सपोर्ट हो रही थी।
अच्छा।
सवाल ये है कि वो क्यों थे, वहां पे क्या कर रहे थे। असल बात यह है कि आपको एक मौका मिला, आपने कहा नहीं हम इसे पाकिस्तान को सैंडविच बनाएंगे।
क्या वो आप तय करेंगे अफगानिस्तान में कितने ये जो काउंसिल खाने हैं वो किसके होने चाहिए, कितने होने चाहिए?
नहीं तो अब ये मे, नहीं ये मेरा सवाल है, मेरा तो बनेगा सवाल, ठीक है, जिसने इजाजत दी थी वो वो फारिग हो गया ना, जिसके जरिए आप लोगों ने सारा दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर एक्सपोर्ट की, जो आप लोगों ने Kulbhushan भेजे,
पाकिस्तान पाकिस्तान का सैटेलाइट स्टेट तो नहीं है ना अफगानिस्तान। वो तो अफगान गवर्नमेंट, वो अफगान गवर्नमेंट जो भी थी, जैसी भी थी, रिकॉग्नाइज्ड गवर्नमेंट थी पूरी दुनिया की। This isn't happening Shakeel साहब, the way you
चले।
मास्टर ट्रेनर बना के बिठाए।
people sir.
मुझे आप ये बताएं कि इस तरह तो काम नहीं चलता ना कि दहशतगर्दी तो इंडिया एक्सपोर्ट करे और आप कहें कि पाकिस्तान वहां पे कर रहा है, ऐसा नहीं है।
अच्छा। अच्छा अच्छा राना साहब, कश्मीर की हम बात कर लेते हैं और मेरा ख्याल है कि बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो पाकिस्तानियों को नहीं बताए जाते। लेफ्टिनेंट कर्नल सिकंदर बलोच ने जुलाई 2013 में नवाए वक्त में एक आर्टिकल लिखा और मुझे हैरत हुई कि नवाए वक्त ने वो आर्टिकल पब्लिश कर दिया। उसमें उन्होंने लिखा कि कश्मीर का जो इल्हाक हुआ, जो एक्सेशन हुई इंडिया से, उसमें सबसे बड़ा फैक्टर ट्राइबल इन्वेजन था और वो हमारी बहुत बड़ी गलती थी। उसके बाद हमने स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट किया कश्मीरियों के साथ, कश्मीर के साथ, और उसकी वायलेशन की और उन चीज़ों की सप्लाई भी हमने रोक दी जिनकी पेमेंट की जा चुकी थी। और उस वक्त जबकि कश्मीरियों का दिल जीतने की ज़रूरत थी, हमने उन्हें भूखों मारने की कोशिश की। और वो ट्राइबल इन्वेजन जो था उसने न सिर्फ हिंदुओं और सिखों को मारा पीटा, उन्होंने जो क्रिश्चियन नन्स थी उनको मारा पीटा और जो मुसलमान थे बहुत सारे उनका भी उन्होंने शिकार किया। और उसके बावजूद ये सर अक्टूबर 47 की बात है जब ट्राइबल इन्वेजन हुआ, उसके बाद भी सरदार शौकत हयात की किताब देख लीजिए, एजेके के जो पहले प्रेसिडेंट थे सरदार इब्राहिम, उनकी किताब देख लीजिए, इवन बहुत से और लोगों ने भी ये लिखा है, फरोज खान नून ने यह लिखा है कि सरदार पटेल ने ये ऑफर की कि पाकिस्तान हैदराबाद दक्कन से दस्तबरदार हो जाए, कश्मीर ले ले। आज हमें बताया जाता है जी कश्मीर हमारी शाहरग है और उस वक्त आपको प्लेट में रख के कश्मीर मिल रहा था। सरदार शौकत हयात ये कहते हैं, मैं लियाकत अली खान के पास गया कि आप ये ऑफर एक्सेप्ट कर लें, ये बहुत अच्छी ऑफर है, कश्मीर में हमारी कैंपेन अच्छी नहीं जा रही। उस पर लियाकत अली खान ने कहा, शौकत तुम मुझे पागल समझते हो, मैं कश्मीर, मैं इतनी बड़ी रियासत हैदराबाद दक्कन छोड़ के कश्मीर की चंद पहाड़ियां ले लूं। तो सर ये है तारीख जो लोगों को नहीं बताई जाती। और जो प्लेबिसिट की बात है उस पर मैं पूछूंगा अरविंद से कि प्लेबिसिट का जो वादा था उसका क्या बना। जी अरविंद,
मैं जानना चाहता हूं पहले तो कि Aamir Ilyas Rana साहब प्लेबिसाइट के बारे में क्या जानते हैं, पहले ये वजाहत कर दें, उसके बाद मैं भी बात कर दूंगा। प्लेबिसाइट तक ही महदूद रखें तो बेहतर है।
मेरा ख्याल है टाइम बचाएं, आप बताइए कि क्या थी अंडरस्टैंडिंग आपकी, क्या है यूएन रेजोल्यूशन के हवाले से।
नहीं, मेरी मेरी अंडरस्टैंडिंग मेरी अंडरस्टैंडिंग जो है वो पाकिस्तान से काफी मुख्तलिफ है, इवन you know it. बेहतर हो राणा साहब इस बात का जवाब दें तो प्लीज।
देखें, ये आप वहां पहुंच गए, कॉन्सुलेट कितने हैं, आप बात करें कौन गया था वहां पे, हिस्ट्री के ऊपर और हिस्ट्री को मिला के आगे चलने के ऊपर, क्योंकि हम तो यही करेंगे ना कि आपके कॉन्सुलेट पे आप फंस गए और Shakil Chaudhary साहब ने वो सारी गुफ्तगू सुना दी।
कॉन्सुलेट की बात नहीं हो रही है, मेरे ख्याल से प्लेबिसाइट की बात हो रही है अब।
एक मिनट, जो जो Shakil Chaudhary साहब ने जितने चीजें पढ़ के सुनाई, जितनी जितनी चीजें पढ़ के सुनाई, क्या वो कहीं खुफिया जंबील में थी?
Remind him about the question, I think he's forgetting the question here.
वो पाकिस्तान के अंदर छपी, तो पाकिस्तान के लोगों से कैसे छुप गई? नवाए वक्त का मजमून अगर छपता है और Shakil Chaudhary साहब यहाँ इस प्रोग्राम में सुना रहे हैं, क्या वो मजमून पाकिस्तान के अंदर नहीं प्रिंट होके निकला था? ये सारी पाकिस्तान की आप शकील साहब सुना रहे हैं ना हिस्ट्री, किसी और की नहीं सुना रहे। वो हम और आप अगर किताबें उठा के हम बैठ जाएं कि जी हाँ उस वक्त उसने ये कहा था, किताब किसने लिखी थी, किसने जवाब दिया था, इशू ये है कि क्या हमने इसी बहस में रहना है या हम किसी को तैयार कर सकते हैं कि पाकिस्तान और इंडिया कहाँ जाके दोनों न्यूक्लियर स्टेट हैं, क्या करने जा रहे हैं, क्या करेंगे, क्योंकि इंडिया का तो दिमाग कहीं और पहुंचा हुआ है ना। ओहो ये तो मसला ही नहीं है, यहाँ मिलते हैं ना लोगों से, हम बात करते हैं,
Sir, आपसे सवाल ये पूछा गया
सर
पूछते हैं।
है प्लेबिसाइट के ऊपर।
उसके ऊपर बात यह है कि आपसे सवाल हुआ था, आप जवाब दें।
Please make him understand the question. For God's sake, don't waste our time.
sir Rana साहब, Rana साहब प्लीज, राणा साहब बात यह है, चूंकि आपने कहा कश्मीर सबसे बड़ा इशू है, तो Kashmir issue को समझना भी तो जरूरी है ना कि इशू है क्या।
मैंने यही बात आपसे कही,
तो सर आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है प्लेबिसिट से आपने कहा इंडिया मुनहरिफ हो गया, तो सर वो क्या वादा था, क्या यूएन रेजोल्यूशन में कहा गया था?
मैंने मैंने मैंने
जी सर,
चौ, चौ, चौधरी साहब आवाज आ रही है?
जी जी
मैंने ये कहा था, जब अरविंद ने ये बात कही थी, मैंने कहा कि वहां गया कौन था, उस वादे से भागा
जी जी बोलिए
पंडित नेहरू गए थे।
कौन, तोड़ किस, अब तोड़ा तो तोड़ा किसने,
अब मेहरबानी करके ये बताएं प्लेबिसाइट में क्या था जो हमने पूरा नहीं किया?
सर,
उसके ऊपर उसकी हर चीज लिखी पड़ी हुई है, कोई चीज जुबानी नहीं है।
शकील साहब प्लीज कंट्रोल it.
या अच्छा
इशू ये है कि उसके ऊपर आने के लिए, बातचीत करने के लिए दहशतगर्दी की आड़ ली जाती है, जिसमें जख्मी तो हम हुए और नाम भी आज चूंकि आज
किस चीज के ऊपर आने के लिए क्या वादा था, ये सवाल है। आप कहां की बात कहां लेकर जा रहे हैं?
sir, just a minute
इंटरनेशनल कुव्वतों को, इंटरनेशनल कुव्वतों की तरफ से, अमेरिका की तरफ से खास तौर पे
I don't think he knows, he is just bluffing around.
या
इंडिया को सपोर्ट सपोर्ट मिलती है और वो चुप रहते हैं जो कुछ भी इंडिया करता है पाकिस्तान में।
I don't think he knows about the
और जो पा, पाकिस्तान के ऊपर अगर
sir,
resolutions.
गुफ्तगू करते हैं उसके ऊपर इल्जामात लगाने शुरू कर देते हैं,
Please ask him the question, Shakeel साहब।
sir Rana साहब, राणा साहब प्लीज, राणा साहब प्लीज, एक इशू पे हम रहे, पचास इश्यूज को हम नहीं डिस्कस कर सकते।
उसके अंदर गुफ्तगू शुरू कर देते हैं।
प्लीज प्लेबिसाइट पे बताइए, नेहरू गए थे यूएन में?
आप देखें ना, मैं नहीं, मैं एक मिनट, उस पे आपने सवाल अरविंद से पूछा है, वो जवाब दें, मैं जवाब दूंगा, लेकिन पहले वो बोले,
Sir please let me finish. Sir अपना अरविंद टाइम बचाएं प्लीज, फिर लंबा हो जाएगा।
मैं तो बचाऊंगा, मैं तो बचाऊंगा
आप बताइए
वो बोले,
क्योंकि मुझे पता है, मुझे पता है।
जी
पहली बात तो ये है, हर मैं बता रहा हूं ना, बता रहा हूं।
आपको जो पता है बोलिए।
पहली बात है, जिस जिस प्लेबिसाइट की बात हर पाकिस्तानी करता है, हर पाकिस्तानी newspaper, हर Pakistani prime minister, foreign minister करते हैं, ये एक बात करते हैं यूएन रेजोल्यूशन 47 की, जो कि अप्रैल 1947 में आया और इसकी तीन सेलिएंट फीचर्स हैं।
जी
पहली फीचर ये है कि पाकिस्तान अपने यहां से नॉन कश्मीरी पॉपुलेशन और अपनी आर्मी को बाहर निकाले। पूछा गया क्यों निकाले पाकिस्तान बाहर, तो यूएन ने कहा कि Pakistan has been labelled as an aggressor on the state of Jammu and Kashmir, इसलिए पाकिस्तान बाहर निकालेगा।
ठीक है,
दूसरी शर्त यह थी कि इंडिया भी डीमिलिटराइज करेगा, लेकिन इंडिया को इजाजत होगी कि वो वहां पर ट्रूप्स की मिनिमल प्रेजेंस रख सके ताकि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन किया जा सके। फिर यह था कि इंटरनेशनल वॉच एजेंसी के तहत वहां पर प्लेबिसाइट होना था।
ठीक है,
ये तीनों स्टेप्स थे और ये सीक्वेंशियल थे कि आप पहले को फुलफिल करेंगे, फिर दूसरा होगा, फिर तीसरा होगा। Pakistan never fulfilled the first step. So जिस रेजोल्यूशन को हर पाकिस्तानी बात करता रहता है, खुदारा अपने ऊपर एक रहम करें और जाके उसको पढ़ लें। किसी इंडियन वेबसाइट पे या इंडियन गवर्नमेंट की वेबसाइट पे नहीं, यूएन की वेबसाइट पे जाएं, आप वहां जाकर इसे पढ़ें और उसके बाद अपने हुक्मरानों से इस ये, से ये सवाल पूछें।
ये पड़ी हुई है।
जिस मकबूजा, अब जब आप, आप जब कहते हैं ना मकबूजा कश्मीर, तो वो मकबूजा भी अगर है आपकी नजर में तो भी वो आप ही की गलती है because of your tribal invasion. उसके बाद में वहां प्लेबिसाइट नहीं हुआ है, you yourself are to be blamed for it कि वो प्लेबिसाइट नहीं हुआ है। जी ये इसे कहते हैं पॉइंट, मैं टाइम वेस्ट नहीं करता।
ये एक मिनट एक मिनट पॉइंट की मैं आपको बता दूं, मुझे पता था कि अरविंद ने यही बोलना है।
और जी
इन्होंने कोई अपनी तरफ से हिस्ट्री नहीं बयान की, खुद नहीं बनाई, ये यूएन की रेजोल्यूशन है, हमने पढ़ी भी
अच्छा, तो पहले ही बोल देते कि अरविंद आप बोले, सवाल सवाल का
जी
नहीं। मैं क्यों बोलूं, देखे ना,
जवाब आप दें, मैं क्यों दूं?
प्लीज
आप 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 ये
तब तो आपने तब तो
चलें।
चाह रहे थे पॉइंट बनाने के, नहीं नहीं, आप तो पॉइंट बना रहे थे कि शायद मुझे पता नहीं है।
कहानियां सुनानी शुरू कर दी थी आपने।
मैं हंस रहा था और मुस्कुरा रहा था जब आपने पॉइंट शुरू किए। आ, ये ये कोई ऐसी चीज आपने रिकॉर्ड, कोई एटमी सीरीज नहीं निकाल दी कि जी जी ये मुझे नहीं पता या किसी को नहीं पता, ये सबको पता है। यही वो बात है कि जहां से गुफ्तगू खत्म होती है यहीं से शुरू होनी है, और इसी पे फैसला होगा जब कभी आपका और हमारा डिस्प्यूट तय होगा कि हाँ कैसे करना है। अब इसके ऊपर मुख्तलिफ क़यादतें आई हैं दोनों तरफ, वहां पे क्या वादे हुए, क्यों नहीं हो सका, पानी के क्या हुआ, अब हम सब फिर सब इकट्ठे करते चले जाएंगे, क्योंकि हम 47 पे आ गए, अक्टूबर 47 की करारदाद पे आ गए, तो 47 में जो जुल्म जो एक मुआहिदा तय करके हुआ था, क्या यहाँ लाशें नहीं आई? क्या पूरे के पूरे खानदान वहां सिखों और हिंदुओं ने नहीं उजाड़े? वहां से जुल्म होके आया था। अगर कबायली इन्वेजन हुई है उसकी भी कुछ वजूहात थी, मतलब वो सब के सब यहीं के मुसलमान कत्ल और गारत होके वहां से मुहाजिर होके आए। क्या हुआ? यहाँ से किसी ने मार के भेज दिए थे, हम इसके ऊपर बैठ जाएंगे। असल इशू यही है कि इन सब हिस्ट्री की तमाम चीजों को लेके अगर कोई गुफ्तगू होनी है वो ये होनी है कि वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। वरना किताबें आप भी पढ़ लें, पॉइंट आप भी ले लें, मैं कोई पॉइंट लिख के नहीं बैठा हुआ, मैं आपके सामने जुबानी बात कर रहा हूं, क्योंकि चीजें बड़ी क्लियर हैं, कोई चीज ऐसी नहीं है। हाँ, कभी इधर से कभी उधर से। बांग्लादेश में माने मोदी
Sir, I I don't think this is the this is the answer that I am looking for here.
नहीं माने क्या कि क्या किया इंडिया ने? जब आप, जब Shakeel साहब, जब शकील साहब भी आपके बिहाफ पे बात कर रहे थे, जब शकील साहब भी उसी पे चले गए जी कि इतने मुहाजिर वहां चले गए तो वो क्या करें क्या ना करें, तो ये सब चीजें हमें लेके चलनी पड़ेंगी, बिल्कुल
He is doing continuously, he is just blaming. He is not answering a single question here. Shakeel Saab, please stick to the debate. Stop him when it's required.
अच्छा राना साहब बात सुनिए, ये मुझे पता है कि पाकिस्तान में इस हवाले से जो नैरेटिव है वो क्या है, और आपने अभी बात की 47 में जो कत्लो गारत हुई उस पे सर प्रोफेसर डॉक्टर इश्तियाक अहमद की किताब है, सबसे डिटेल्ड वर्क है पंजाब के फसादात पे, तो सर वो भी पढ़ लीजिए प्लीज।
लेके चलनी पड़ेंगी।
पाकिस्तान में प्रॉब्लम ये है कि वन साइडेड हिस्ट्री पढ़ाई जाती है, पूरा सच नहीं बताया जाता। ये उन्होंने दिखा, दिखा रहे हैं उनकी किताब, ये प्लीज देख लीजिए। और ये आपको शायद पता ना हो कि पंजाब में जो फसादात हुए थे वो मार्च 47 में रावलपिंडी और मुल्तान से शुरू हुए थे, और फ्रीडम एट मिडनाइट जो किसी इंडियन ने नहीं लिखी, उसमें कहूटा का एक वाकया लिखा हुआ है कि मार्च 47 में वहां पे हिंदुओं और सिखों को जिंदा जलाया गया। तो सर ये भी एक हिस्ट्री है। और क-, सर एक मिनट, सर एक मिनट, प्लीज एक मिनट,
ये शकील साहब, एक एक हिस्ट्री आपने और अरविंद ने दोनों ने पढ़ी हुई है।
जी
मेरे तो फादर और ग्रैंडफादर हिजरत करके आए थे, मैंने वो बीती, आप बीती देखी और सुनी है। आप मुझे ये सुना रहे हैं किताब में क्या लिखा है। हम मेरे, मेरे मेरी फैमिली, खानदान का खानदान Karnal से, तहसील कैथल से, गांव हाबड़ी से हिजरत करके आया और बेशुमार लोग आए, मुसलमान कट आए, मर के आए, आधे आधे खानदान आए। आप किस बात को बात सुना रहे हैं कि जी इधर से ये लिख दिया है, वहां क्या हो रहा था मैं आपको वो बता रहा हूं।
सर राणा साहब, राणा साहब, राणा साहब प्लीज, राणा साहब मेरा फैमिली, मेरी फैमिली भी अंबाला से आई थी। इसका मतलब ये नहीं है कि मेरी फैमिली ने अगर सफर किया तो मैं बाकियों की सफरिंग को इनकार कर दूं। सर हिस्ट्री जो है ना, हिस्ट्री सर मेरी प्लीज, प्लीज बात सुन ले
मेरी अकेली फैमिली ने नहीं किया, वहां से जो लोग आए सब ने किया। जी जी
सर, मेरी बात सुन लेना प्लीज, मेरी बात सुन ले, मैं आपकी बात सुनूंगा। सर मैं ये कह रहा हूं, एक फैमिली की एक बंदे की स्टोरी पे जाके हम सारी हिस्ट्री को निगेट नहीं कर सकते। आपकी फैमिली ने सफर किया, बेशुमार हिंदुओं और सिखों ने भी सफर किया, उसको भी निगेट ना करें प्लीज। अच्छा अरविंद, आप क्या कहते हैं?
नहीं नहीं, जब आप दोनों तरफ, जब आप दोनों एक बात करते हैं, मैंने मिसाल इसलिए दी कि मैं वो शख्स हूं जिसको ये पता है कि एक्चुअली क्या हुआ था। आपने अब अंबाला का हवाला दिया ना, जब मैंने ये कहा, क्योंकि मुझे किताब से आप पढ़ाने चाह रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं कि वहां हो क्या रहा था, मुसलमानों के साथ बीत क्या रही थी, कि मुसलमान किस आलम में हिजरत करके यहाँ पाकिस्तान मुल्क में दाखिल हुए थे।
मुसलमानी मुसलमानों ने की थी क्या हिजरत?
ऐसा नहीं है कि यहाँ की आप चंद सिलेक्टेड किताबें उठा के गुफ्तगू सुना दें।
मुसलमानों ने की थी क्या हिजरत?
राणा साहब, राणा साहब प्लीज हिस्ट्री को जरा डिस्पैशनेटली पढ़िए।
मुसलमानों ने हिजरत की थी क्या? My God.
सबसे बड़ा फसाद सर 46 में हुआ था, जहां से ये आगाज हुआ, वो कलकत्ता में हुआ था। वहां मुस्लिम लीग की हुकूमत थी, हुसैन शहीद सोहरवर्दी वहां के प्राइम मिनिस्टर थे। वहां पे 4000 लोग मारे गए थे दो दिन के अंदर अंदर, जब डायरेक्ट एक्शन डे मनाया। उसके फिर ये फसादात थे जो पूरे इंडिया में फैले। और हमीदुल हक चौधरी जो पाकिस्तान के वजीर खारजा थे फिफ्टीज में, उन्होंने अपनी किताब में लिखा कि उसका आगाज मुसलमानों की तरफ से हुआ और हिंदू भी पूरी तरह तैयार थे। तो सर हिस्ट्री जो पाकिस्तान में पढ़ाई जाती है, जो ओरल हिस्ट्री भी पढ़ाई जाती है, उसको इतना क्रीडेंस ना दें, बाकी हिस्ट्री भी पढ़िए। हिंदुओं सिखों ने भी बड़ा सफर किया, तो सर उसका इनकार ना कीजिए। ये नैरेटिव ऑफ विक्टिमहुड हमें कहीं नहीं लेके जाएगा। जी अरविंद।
जी, मैं ये कहना चाहता हूं, हाउ कन्वीनियंटली इन्होंने ये कहा कि चूंकि मेरी फैमिली वहां से आई है, हमने सफर किया है, इसलिए जो मैंने जो मेरा वर्जन है वही एक आखिरी वर्जन है। No sir, I am here to apologize wholeheartedly to each and every Muslim who had migrated from India to Pakistan. हर एक परिवार, हर एक शख्स से मैं माफी मांगता हूं जिनके साथ ज्यादती हुई, जिनको मारा गया। लेकिन मैं यहां पर यह भी बताता चलूं कि डॉक्टर इश्तियाक अहमद पाकिस्तानी हिस्टोरियन है, वो हिंदुस्तानी नहीं है। आप किसी आदमी की पूरी रिसर्च को फेंक नहीं सकते हैं इस तरह से। उन्होंने खुद बताया है कि मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस में रावलपिंडी और मुल्तान के अंदर हिंदुओं और सिखों का कत्लेआम शुरू हुआ। उसके बाद में जो हुआ है वो एक रिएक्शन है, एक एक्शन का रिएक्शन है। Jinnah साहब ने कहा था 1946 अगस्त के महीने में कि यही वो अगस्त का पाक महीना है जब जंग बदर हुई, जब 313 कितने पे जाके गालिब हुए। हम हम लोगों को भी पाकिस्तान की जो लड़ाई है वो जंग के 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 जरिए, खून खराबे के जरिए पूरी करनी है। तब ये ये सारे फसादात शुरू हुए हैं। ये तमाम बातों को आप इग्नोर नहीं कर सकते हैं और अपना वर्जन जो है वो नहीं बता सकते हैं। क्या आप यहाँ पर पूरे मैंने पाक, मैंने पाकिस्तान देखा है, लाहौर से लेकर Islamabad तक मैंने सारा देखा है, मुझे कहीं हिंदू नजर नहीं आता। हरियाणा में मुसलमान लाखों की तादाद में है, पंजाब में लाखों की तादाद में है हमारी तरफ। आ, आपने एक भी हिंदू नहीं छोड़ा। क्या क्या वजह है राणा साहब? वो क्या हवा में गायब हो गए सारे के सारे? Did did they just vanish in the air या आप लोगों ने उनको मार के भगाया? ये बताएं। और अगर आप लोगों ने मार के भगाया तो जैसे मैंने बड़ा दिल रखते हुए माफी मांगी है, आप भी मांगे।
देखें, ये जो है ना कि मैंने बड़ा दिल कर लिया और दो मेरे साहिबान बैठ के दो किताबें उठा के, यार आप अपनी बात, आप अपनी बात कर चुके, मैं नहीं बोला, आप मुझे डिक्टेट नहीं कर सकते, नंबर वन।
माफी मांगे ना आपने, आपने नहीं किया, बात को घुमाए फिराए ना राणा साहब।
आप अपनी बिल्कुल क्लियर क्लैरिटी से बात कर चुके, मैंने बिल्कुल कोई एक लफ्ज नहीं बोला और आप नहीं बोलेंगे। ये कोई तरीकाकार नहीं है कि मैंने सवाल किया मुझे जवाब दें, सवाल वो कर रहा है जवाब मैं दूं। भाई मैं अपनी बात करूंगा, आप अपनी बात कर चुके। आप सिंध में चले जाएं, आपको लाखों हिंदू, आपको लाखों हिंदू मिलेंगे और बिल्कुल फ्रैंकली अपने टेम्पल के साथ मिलेंगे।
अपनी बात करें अब। सिंध की बात नहीं कर रहा हूं मैं, पंजाब की बात कर रहा हूं सर।
अगर यहाँ पे जब आपने बाबरी मस्जिद लाई, यहाँ पे जो पुराने ओल्ड टेम्पल्स भी थे मुसलमानों ने खराब किए, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने सारे दोबारा ठीक करके दिए। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने चकवाल के अंदर मंदिरों को दोबारा ठीक करवाया। हमारे यहाँ बिल्कुल क्लैरिटी के क्लियर भाई आपको मैं एक बात बता रहा हूँ, मैं बात भाई मैं नहीं बोला, आपको अगर बहुत ज्यादा शौक है गुफ्तगू करने का मैं खामोश हो जाऊंगा, क्योंकि आपको वन वे बोलने का शौक है कि दूसरे की गुफ्तगू ही नहीं सुननी।
मंदिरों की तो यहाँ बात ही नहीं हो रही है, यहाँ इंसानों की बात हो रही है फिलहाल तो। Why don't you answer the question? Stop wasting time for God's sake please. Sir ये सवाल का जवाब नहीं है। क्या पंजाब में आप कह रहे हैं सिंध में हिंदू हैं, मेरा सवाल ये है पंजाब में क्यों नहीं है?
भाई आपको गुफ्तगू, आपको अपनी गुफ्तगू करने का शौक है, नहीं गलत बात है। आप अपनी मर्जी का सवाल पुट के मर्जी का जवाब नहीं ले सकते।
Sir
अगर मैंने आपको बताया कि सिख वहां पे हिंदू मौजूद हैं, पेशावर में अगर सिख मौजूद हैं, वहां से पाकिस्तान
sir
I am talking about Punjab.
में आने के लिए सिखों को अगर राहदारी दी जाती है तो Punjab में राहदारी, पंजाब में राहदारी, पंजाब में राहदारी किसने दी है?
Do you have any idea what you are talking about?
सिखों को आने के लिए रोक कौन रहा है?
राहदारी की बात सर, सवाल Partition के दौरान दंगों का है, राहदारी तो आपकी
हमने बात आपको क्लियर है,
sir नहीं
दी है।
बा, बा, मैंने आपको
Is this the
sir, मौजू पे
बताया कि Partition के दरमियान जो जुल्म हुआ वो
way he is going to answer the questions?
please
मुसलमानों के साथ हुआ। मैंने मिसाल इसलिए खानदान की दी कि आप किताबों की
Please don't insult my intelligence, Shakeel साहब.
sir
कहानी मत करें। बात simple है सबकी कि वहां पे जुल्म हुआ था,
You you are you are putting
one one person at a time please one person at a time
मैंने वो मिसाल दी, अपने खानदान की बात इसलिए की। इसे शकील साहब मैंने इसीलिए कहा है, मैं बीच में नहीं बोला, अब आपको भी खामोशी से अरविंद साहब की बात का मुझे जवाब देने दें।
सवाल का जवाब तो ये देना। सिंध में हिंदुओं का पंजाब के हिंदुओं से क्या ताल्लुक
आपके दिल के जज्बात पे अगर शकील
ये
है बाबा?
साहब को।
छोड़ दें अरविंद छोड़ दे इस मौजू को प्लीज।
कोई नश्तर लग रहा है तो आप भी थोड़ा खामोशी से सुने। वो पाकिस्तान के ऊपर टोटल ब्लेम कर रहे हैं और गलत बयानी फरमा रहे हैं। उनको अपनी मर्जी का जगह सिलेक्ट करके, मुझे हिंदू नजर नहीं आया, मुझे फलां नजर नहीं आया, मैं इंडिया गया, वो मुझे कहता ले ले जाए कश्मीर। अच्छा वहां पे क्या है, अगर हमारा कोई बंदा चला जाए बैठने नहीं देते किसी को कहीं पे, पीछे चार चार बंदे लगे हुए होते हैं, अगर कोई विजिटर हो या जर्नलिस्ट हो पकड़ने के लिए पहुंच जाते हैं। आज के इंडिया में, आज के दिल्ली में, आज के न्यू दिल्ली में, कहीं और की मैं बात नहीं कर रहा आपको कि दूर दूर चले जाएं। आप जब गए आपको किसी ने गाली नहीं दी होगी पाकिस्तान में लाहौर में फिरते हुए। आपके अंदर इतना हेट भरा होता है इंडिया के अंदर कि कोई यहाँ पे आपको लोग प्यार से मिलते हैं कि हमारा ये मेहमान आया है, हमारी हिस्ट्री भी यही है और हमने किया भी यही है। लेकिन आप ये नहीं बात करेंगे, आपको किसी ने गाली दी सारे विजिट में?
शकील साहब होकर आए हैं, इनसे पूछ ले इनको किसी ने गालियां दी हैं तो।
अच्छा राना साहब, राना साहब मेरा ख्याल आप मौजू से थोड़ा हट गए हैं, हम मौजू पे रहें प्लीज, तो अच्छा होगा कि बहुत सारे पाकिस्तानी इंडिया जाते हैं उनको बड़ी मोहब्बत मिलती है, बहुत सारे इंडियंस पाकिस्तान आते हैं उनको बड़ी मोहब्बत मिलती है, वो इशू नहीं है।
बिल्कुल।
लेकिन सर फसादात की आपने बात की, तो क्या फसादात में हिंदुओं और सिखों का कत्लेआम नहीं हुआ? ये बात है।
Now he's left it. He doesn't want to answer a single question. He doesn't want to answer a single question.
Just a minute,
Shakeel Saab, I have apologized. He doesn't even have the guts to apologize. He doesn't even have the guts to apologize for all those people who were killed in Pakistan.
let's let's hope he comes back. He is probably unaware of that.
Well, then he shouldn't participate in, in, a, in, in a debate. Not only that, how can he say वो कितने बड़े जर्नलिस्ट हैं, क्या जर्नलिज्म क्या करते हैं? माय गुडनेस, ऐसे तो लोग हैं, क्या बात करे कोई आदमी। पहले ही बोल देते कि भाई सवाल आपसे पूछा है प्लेबिसाइट पे, आप जवाब दें, कहानियां सुनाने की क्या जरूरत थी? पॉइंट टू पॉइंट डिबेट होती है। मुझसे जितना पूछा मैंने उतनी बात करी। शकील साहब इंटरफेयर किया करें आप,
नहीं नहीं, मैं तो यही कह रहा हूं कि आप भी उनको बोलने देते ना तो बस ठीक है, उनको मैं कहता कि भाई उस सवाल का भी जवाब दें।
क्या बोलने देते हैं? Have I blamed Pakistan in to start with? ये प्रोग्राम देखिएगा, he is done nothing but blaming. साथ में ये कह रहे हैं हमें ब्लेम नहीं करना है, हमें आगे बढ़ना है।
Just a minute, just a minute. जी राना साहब, जी जी, अभी दोबारा करना पड़े शायद आपको ये। चल कर, कर, करें प्लीज, प्लीज कर लें, फिर कंक्लूड करते हैं।
इसको कंक्लूड करें। He ask him if Hindus or Sikhs were, उनको उस मौजू से भटकने ना दें प्लीज।
या नहीं नहीं वो वो हाँ अभी क्या हुआ जी, अच्छा किधर गए?
तो ये ये जो मसाइल है ना पंजाब में, पाकिस्तान में, ये बड़ा है नैरेटिव ऑफ विक्टिमहुड के हमारे साथ ज्यादती हुई, हमने कोई ज्यादती नहीं की। सो लेट्स सी,
अगर वो चले जाते हैं ना तो you can remove Modi Imran, take us both of us and then you can finish it off.
एक minute जी, जस्ट अ मिनट, किधर गया आगे, जस्ट अ मिनट,
मुझसे आप जितना सवाल पूछेंगे मैं उतना ही जवाब दूंगा, ना एक कम ना एक ज्यादा।
एक मिनट, एक मिनट जी, शो इन स्क्रीन जी, आई थिंक हाँ, वेयर वर वी, मैं राणा साहब से पूछ रहा था क्या था।
जी बिल्कुल ठीक है। आप पूछ रहे थे हिंदू और सिखों का भी कत्लेआम हुआ है, टॉक अबाउट दैट.
हाँ अच्छा, अ, राणा साहब, पाकिस्तान में मुझे ये मालूम है, पाकिस्तान में ये एक विक्टिमहुड का एक नैरेटिव है, मुझे पता है इसका, और मैंने खुद भी इस पे काफी रिसर्च की है।
जी जी,
तो उस पे एक किताब भी लिखी गई थी जब अमृतसर जल रहा था, ख्वाजा इफ्तिखार की, वो मैंने पढ़ी भी है, और वो भी आप पढ़ेंगे ना तो उसमें भी आपको ऐसे वाकयात मिल जाएंगे कि मुसलमानों ने अमृतसर में कैसे गुंडागर्दी की, एक गरीब हिंदू को एक पहलवान ने मारा वहां पे, और वो वो कहानी बड़ी पढ़ने वाली है। एनी हाउ, तो मसला ये है कि पाकिस्तान में खासतौर पे पंजाब में पार्टीशन की जो हिस्ट्री पढ़ाई जाती है उसमें सिर्फ ये पढ़ाया जाता है कि हिंदुओं और सिखों ने हमारे साथ ज्यादती की, हमने कोई ज्यादती नहीं की। ये बहुत ही एक मिसलीडिंग वर्जन है हिस्ट्री का। तो जैसे अरविंद ने कहा कि मैं माफी मांगता हूं जो कत्लो गारत हुई, क्या आप भी जरूरी समझते हैं कि मुसलमानों को भी या आपको भी इस पे माजरत करनी चाहिए कि हिंदुओं सिखों ने मुसलमानों को मारा, मुसलमानों ने हिंदुओं सिखों को मारा? ये एक यक तरफा नहीं थी किलिंग।
ये जो आपने अभी जिस किताब का हवाला दिया कि जी एक सिख को मारा गया कि हिंदू को मारा गया अमृतसर में, ये जो मैंने अपनी हिस्ट्री बयान की, जो पाकिस्तान की क्रिएशन की हिस्ट्री है, ये सारे लोग वहीं से चल के जल के मर के आधे टूटे फूटे खानदान आए थे। मैंने वो मिसाल बताई है। आप शकील साहब वो मिसाल किसी की नहीं दे रहे, आप सिर्फ बात से बात मिला के गुफ्तगू कर रहे हैं कि जी अरविंद ने माफी मांग ली, आप भी माफी मांग लें, लेकिन आप जो वर्शन देते हैं वो सारा वो वर्शन है जो इंडियन वर्शन है। आप हिस्ट्री के नाम पे कहीं पे ये आपने पूरे तीस मिनट या पैंतीस मिनट जितनी हमारी गुफ्तगू हो गई, कहीं आपने कहा कि हिंदू और सिख ने पाकिस्तानी मुसलमानों को आने वालों को मारा। आपके पास मुल्तान की भी हिस्ट्री मौजूद है, आपके पास वो हिस्ट्री क्यों नहीं मौजूद? वो किताब या लफ्ज जो हकीकत आपके खानदान ने देखी या सब खानदानों ने देखी, आपके लिए उसके बारे में लफ्ज क्यों नहीं निकलता? आपके पास सिर्फ सवाल इसका क्यों है कि जी इंडियन और सिख मारे गए, इंडियन हिंदू मारे गए और सिख मारे गए। और भाई मुसलमानों की गुफ्तगू आप भी कीजिए, अगर आप होस्ट हैं तो आपको तो मियाना रवी इख्तियार करनी होगी।
जी जी जी
अगर आपने भी वन साइडेड किताबों से गुफ्तगू करनी है, मैं क्या जवाब दूं आपको?
राणा साहब, डॉक्टर इश्तियाक अहमद 47 में लाहौर में पैदा हुए, वो वन साइडेड कैसे हैं? उनकी किताब को किसी ने वन साइडेड करार नहीं दिया। तो सर एक खानदान की जो स्टोरी है उसके ऊपर सारी हिस्ट्री नहीं लिखी जा सकती। वो अंग्रेजी में कहते हैं।
सॉरी सर, सॉरी सर, एक खानदान की गुफ्तगू नहीं, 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 आपने जो किताबें पढ़ ली हैं या सुनाने लग गए हैं शकील साहब, बड़ी क्लियर सी बात है।
सर सुन लेना प्लीज, अब मेरी बात भी सुन लेना प्लीज।
आप क्या आप इस बात को निगेट कर रहे हैं कि जो मुसलमान वहां से आए, माइग्रेट करके लाहौर वाल्टन में पहुंचे हैं, उनको किसी ने नहीं कुछ किया, उनको फूलों के हार पहना के उस सारे रास्ते से निकाला गया, किसी ने नहीं मारा? आपके जुबान से ये लफ्ज क्यों नहीं आते कि हाँ ये बात हुई, ये मेरे खानदान, अकेले खानदान की बात नहीं है, मैंने मिसाल के तौर पे बात की और जवाबन आपको अंबाला बोलना पड़ा।
सर
मैं बात कर रहा हूं कि आप ऐसे हिस्टोरियन क्यों बन रहे हैं जिसके पास सिर्फ वो जुल्म मौजूद है जो यहां से हुआ, जो मुसलमानों पे हुआ, आपकी किसी किताब में आपने नहीं पढ़ा और आप नहीं बयान करना चाह रहे।
अच्छा, मुझे भी अब बोलने दीजिए ना प्लीज, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करता, आप मुझे इंटरप्ट कर रहे हैं। राना साहब मैं ये कह रहा हूं, doctor Ishtiaq is not an Indian. Freedom at midnight जिस बंदे ने लिखी है, दो लोग हैं वो, वो दोनों इंडियन नहीं हैं। तो सर आपके खानदान ने सफर किया, मेरे खानदान ने सफर किया, बहुत से खानदानों ने सफर किया। मैं ये कह रहा हूं सब कंडेमेबल है, सबको मजम्मत करें, जो हिंदू मारे गए, जो सिख मारे गए, जो मुसलमान मारे गए। आप सिर्फ मुसलमानों की बात कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि सिर्फ मुसलमानों ने सफर किया, आप इस बात को एक्नॉलेज नहीं कर रहे कि हिंदुओं और सिखों को भी मारा गया। तो सर आप वन साइडेड हैं कि मैं वन साइडेड हूं? डॉक्टर इश्तियाक वन साइडेड है। तो सर कौन सी किताब लिखी गई है मुसलमानों पे जुल्म? सबसे मशहूर किताब वही है जो अमृतसर जल रहा था। सर वो किताब पढ़ी है आपने? क्या लिखा है उस किताब में?
गुफ्तगू हो गई, गुफ्तगू आपकी मुकम्मल।
जी प्लीज, जी प्लीज।
आपने मेरे सवाल का जवाब अब तक नहीं दिया कि आपने सिर्फ एक ही हिस्ट्री पढ़ी है कि जिसमें सिर्फ हिंदू और सिखों पे जुल्म हुआ है। शकील साहब कुछ बताएंगे उसके ऊपर,
सर, सर मैं बार बार कह रहा हूं, मैं, मैं बार बार सुना ना प्लीज।
कोई कुछ बात करेंगे? क्योंकि आप, आप उन्नीस सौ सैंतालीस में पैदा होने वाले पाकिस्तानी की बात कर रहे हैं जो लाहौर में पैदा हुआ और वो बड़ा हुआ और उसने किताब लिखी। अब मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपने कोई कुछ ऐसा जुल्म देखा जो मैंने बयान किया और वो झूठ हो? आप पहले उसको निगेट करें कि हाँ मैं जो बात कह रहा हूं वहां पे सारे साफ सुथरे उनको गाड़ियों में बिठा के हार पहना के पाकिस्तान पहुंचाया गया।
आपने जो बयान किया, सुन लेना,
फिर आप मुझसे ये सवाल करने में हक बजानिब होंगे क्योंकि आप भी वन, वन वे जा रहे हैं।
अब, अब मेरी बात सुन लीजिएगा, अब मेरी, अब मेरी बात सुन ले प्लीज, इंटरप्ट ना कीजिएगा, मैं आपको इंटरप्ट नहीं करता।
जी जी मैं चुप हूं।
सर मैं ये कह रहा हूं, बार बार कह रहा हूं, पता नहीं आपके साथ रजिस्टर क्यों नहीं हो रहा कि हिंदुओं के साथ भी जुल्म हुआ, मुसलमानों के साथ भी हुआ, सिखों के साथ भी हुआ। आप बार बार ये बात कर रहे हैं, मैं सिर्फ उस जुल्म की बात करूं जो मुसलमानों के साथ हुआ। सर मैं ये बार बार कह रहा हूं कि फ्रीडम एट मिडनाइट किसी इंडियन ने नहीं लिखी, डॉक्टर इश्तियाक ना हिंदू है ना सिख है, वो एक पाकिस्तानी मुसलमान है। आप उसकी बात को कोई वजन देने के लिए तैयार नहीं है। वो इतना बड़ा स्कॉलर है, उसने पीएचडी की है, उसने इंडिया का सफर किया, उसने पाकिस्तान का सफर किया, उसने जिंदा बचने वाले सैकड़ों लोगों के इंटरव्यूज किए। आपकी नजर में उसकी कोई अहमियत नहीं है। अजीब बात कर रहे हैं आप।
अब आपकी बात मुकम्मल हो गई।
जी।
मैंने, चूंकि आपने बात दोबारा दोहराई, मैं वही बात दोबारा दोहरा रहा हूं। मैंने उसकी किताब पे कोई एतराज नहीं किया, मैंने आपके ऊपर एतराज किया है कि आप यहां बैठे हुए हैं, आपने वो सारी हिस्ट्री बयान की जो अरविंद बता रहे हैं, उसी के साथ आपने किताबें मिला दी। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि क्या आपको जुल्म नजर नहीं आया जो मुसलमानों पे हुआ? आपने एक लफ्ज भी बोला है उसके बारे में अभी तक?
सर मैं हैरान हूं कि आपको सुनाई नहीं दे रहा, क्या है, मेरी बात समझ नहीं आ रही। मैं दस दफा यह कह चुका हूं कि जुल्म हुआ, मुसलमानों के साथ भी हुआ, हिंदुओं के साथ भी हुआ, सिखों के साथ भी हुआ, सबके साथ हुआ। आप सिर्फ ये कह रहे हैं कि सिर्फ मुसलमानों के साथ जुल्म हुआ। सर इस, इसका कोई नतीजा नहीं निकलेगा। अरविंद आप बताइए, आप क्या कहते हैं इस बारे में, और आगे की बात करें कोई।
मैंने बहुत ही साफ साफ
मुझे छोटी सी बात का अगर अरविंद जवाब देने दे दे शकील साहब को। छो,
अच्छा जवाब देने दें
ले ले, ले ले, जवाब
छोटा सा अगर
जी प्लीज। राणा साहब,
दे ले, जवाब दे ले, इनसे ले लें
मुझे
राणा साहब आखिरी दफा
जवाब,
छोट छोटा छो, छोटा नहीं नहीं नहीं
प्लीज इस पे कीजिएगा, हम मौजू फिर
इन,
मुझे मसला
चेंज करते हैं।
इनसे जवाब ले लीजिए।
नहीं है। आप ये ये बात हुई थी कबायली लोगों के मकबूजा कश्मीर में जाने के ऊपर, फिर मैंने ये मिसाल दी थी, जहन में रखिएगा ये गुफ्तगू का पॉइंट उस पे आया कि जब हम सब पे जुल्म हुए तो आप सिर्फ जुल्म सहना ही ना ना बताएं कि जी उसके बाद आप चुप करके बैठ जाएं। अगर लोग गए हैं बदले में वहां पे, जो कि हिस्ट्री मौजूद है कि गए हैं, उसके जवाब में मैंने ये आपको बताया था कि जब पाकिस्तान क्रिएट हो रहा था, आप अक्टूबर सैंतालीस की बात कर रहे हैं, मैं उससे चंद महीने पहलों की बात कर रहा हूं ना, उसके साथ साथ मिला रहा हूं हर बात को, अगस्त सितंबर अक्टूबर की बात कर रहा था, मैंने ये जवाब उस सूरत में दिया। अब बोले प्लीज।
अच्छा हाँ, तो सर ये फसादात जो है ना फिर अगस्त अगस्त 1946 में कलकत्ता से शुरू हुए थे, उनको भी नजर में रखिए, और वहां मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट थी। अरविंद आप प्लीज इसको कंक्लूड करते हैं, बताइए ब्रीफली।
जी, मैं बिल्कुल साफ-साफ लफ्जों में अपनी बात कहूंगा और मैं ये कहूंगा जो मैंने पहले कहा मैं फिर से रिपीट करता हूं कि हर एक शख्स जो हिंदुस्तान से हिजरत करके पाकिस्तान गया, हर मुसलमान से, उसके परिवार से, मैं कोई बहुत बड़ा कोई पॉलिटिशियन या कोई ओहदेदार नहीं हूं, एक अदना सा इंसान हूं, अपने बिहाफ पे माफी मांगता हूं जिस किसी के साथ भी ज्यादती हुई। ये बात इतनी सी बात है, इसको कहने के लिए आदमी को 20 सेकंड नहीं लगते, जिस पर इन्होंने 10 मिनट लगा दिए हैं बहस करते हुए। खैर आगे बढ़ते हैं ये ये इन, इन इनके लिए कहना बड़ा मुश्किल काम है। ये माफ़ी नहीं मांग सकते हैं, मुझे पता है इनकी सोच कैसी है, ये जिहादी सोच वाले इंसान हैं, ये माफ़ी नहीं मांग सकते।
चलो सर प्लीज इस तरह ना जिहादी सोच को रहने दें, प्लीज आगे बात करें।
ना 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 ना, ये वही सोच है, ये वही सोच है जिसने बेगुनाह हिंदुओं और सिखों का कत्ल किया और ये आज भी इनके हाथ में अगर इख्तदार हो तो ये आज भी वही करेंगे। इनको अपनी किसी भी बात पे कोई शर्मिंदगी नहीं है। होती तो बड़ा दिल रखते हुए शायद ये भी माफी मांगते, मगर इनसे ना हो सका। अब बात है आगे की, तो आगे की बात कोई ऐसे इंसान से क्या करे जो आदमी एक भी बात को एक्नॉलेज ना कर रहा हो। मैं इनसे सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि प्लेबिसाइट पे मेरा सवाल जो था वो ये था कि इस इस वजह से प्लेबिसाइट नहीं हुआ, तो क्या पाकिस्तान का कोई भी मिनिस्टर, कोई कोई भी कॉलम निगार ये तीन वजूहात यूएन की वेबसाइट में देख के अपने यहाँ अखबार में लिखने की हिम्मत कर सकता है कि प्लेबिसाइट नहीं हुआ तो we are to be blamed?
अच्छा, इस पे जो है ना, इस पे राना साहब को शायद इल्म हो, क्रिस्टीन फेयर एक अमेरिकन वो हैं, एकेडमिक हैं, थिंक टैंकर हैं, उन्होंने एक दफा इसी तरह की वो बात कर रही थी <coughs> सॉरी, तो उसमें एक पाकिस्तानी फुल ब्राइट स्कॉलर चले गए थे एहतशाम, वो उनका वीडियो क्लिप मौजूद है। तो एहतशाम ने कश्मीर के मसले पे बात शुरू कर दी, प्लेबिसाइट पे बात शुरू कर दी, तो क्रिस्टीन फेयर ने उनसे यही पूछा कि भाई पाकिस्तान में हर बंदा यूएन रेजोल्यूशंस की बात करता है लेकिन पढ़ने का तरद्दुद नहीं करता, आपने ये रेजोल्यूशन पढ़े हैं? तो एहतशाम साहब को मानना पड़ा कि मैंने नहीं पढ़े। उस पे क्रिस्टीन फेयर को पूरा वो रेजोल्यूशन उसको समझाना पड़ा कि उस रेजोल्यूशन में था क्या। और राना साहब ने बार बार बात की कि पंडित नेहरू जो है वो यूएन में लेके गए कश्मीर के इशू को। सर इस पे आज इंडिया में बहुत क्रिटिसिज्म होता है पंडित नेहरू पे कि आप क्यों लेके गए उसको, क्यों उसको आपने यहीं पे खत्म नहीं कर दिया। जब हमने अपनी फौज भेज दी कश्मीर में, महाराजा ने एक्सेशन कर ली और ट्राइबल जो इन्वेडर्स थे वो दौड़ लगा रहे थे वापसी की, तो आपको क्या जरूरत थी यूएन में जाने की? और सर राना साहब एक और भी इसके साथ जुड़ा हुआ मसला है, वो है Junagadh. सितंबर में Junagadh की एक्सेशन पाकिस्तान ने कबूल की। सर वो किस लॉजिक के तहत कबूल की? Junagadh का ना पाकिस्तान के साथ बॉर्डर लगता था, ना वहां की आबादी की अक्सरियत मुसलमान थी। सर इन इन चीजों का भी प्लीज जवाब दीजिए और ब्रीफली ताकि हम कंक्लूड करें प्लीज।
देखें, इसके ऊपर आपको अगर इन सब रियासत की तकसीम के ऊपर बात करनी है, एक अगला प्रोग्राम रखें और हर चीज के ऊपर डिटेल से बात करेंगे। ये जो आप दोनों का एक ही नैरेटिव के पाकिस्तान में प्लेबिसाइट का किसी को नहीं पता, कम से कम मैं इस बात को इसलिए नहीं मानता कि हम जर्नलिस्ट जो बात कर रहे हैं हमें इस बात का पता है। अब बात यह है कि इसके ऊपर आएंगे कैसे, सवाल यहीं से निकलेगा यहीं पे जाके गुफ्तगू होनी है कि क्या हम कश्मीर को लेके किसी नतीजे पे पहुंचेंगे या वो नतीजा जो मोदी साहब ने निकाला कब्जा करने का वो निकालेंगे, या वो जो आप दो हिस्टोरियन बैठ के एक तरफ की बात दोनों मिलके कर रहे हैं कि सारा काम पाकिस्तान के कसूर का है, पाकिस्तान के अंदर हिस्ट्री खराब है, पाकिस्तान में हिस्ट्री पढ़ाई नहीं जाती है, आपने कहीं बाहर से जाके क्या आप पाकिस्तान में नहीं मौजूद हैं, क्या आपने यहाँ पे नहीं देखा पाकिस्तान के लोग जाते हैं, किसी को समझ आई किसी को नहीं आई, जिस फुल, फुल ब्राइट स्कॉलरशिप की आप स्कॉलर की बात कर रहे हैं, वाकयात होते हैं, कुछ को पता होता है, कुछ को सारी चीज़ों का हिफ्ज़ नहीं होता कि जी आपने हर चीज़ को तैयार किया हुआ है कि आपने इसके ऊपर बात करनी है। आप पाकिस्तान और इंडिया पे बात कर रहे हैं, उसके अंदर सारी बातें आएंगी। आप अगर रियासत की तकसीम पे के Junagadh पे जाएंगे, आपने हैदराबाद दक्कन के ऊपर जाना है, वहाँ के पैसों पे जाना है, नहीं जाना है, वहाँ पे क्या होता रहा और उसके बाद अब तक इंडिया क्या कर रहा है, वो फिर एक बड़ी लंबी चौड़ी कहानी है। वो इस तरह नहीं है कि हम कोई क्विज खेल रहे हैं कि जी आप ये बता दें, मैंने वो पूछना है, मैंने ये जवाब देना है। इशू यही है कि क्या हम इस गिरदाब से निकल के आगे निकलने का कोई रास्ता बना सकते हैं। अगर हमने यही जो हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान गुफ्तगू कर रहे हैं न्यूजीलैंड से बैठ के कि ये भी वहीं खड़े हैं, इन्होंने मुझे जिहादी करार दे दिया, Jihad मेरे ईमान का हिस्सा है, मुझे इस पर कोई इशू नहीं है, लेकिन ये जो सवाल है ना, इनको लिबरल मिल जाए, इनको पाकिस्तान को गाली देने वाला मिल जाए, वो इनके लिए बहुत अच्छा है। आप अपनी बात गुफ्तगू करें कि आपको तो यहाँ जनाब इतना हुआ कि कोई हिंदू रहने ही नहीं दिया, आपको वो बंदा ठीक लगेगा, हाँ हाँ हम बिल्कुल ठीक है, इस किताब में ये लिखा गया, ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब मैंने सिंध की बात की तो आपने उसका जवाब भी देना नहीं पसंद किया, उसको मानने के लिए तैयार नहीं, नहीं आप मुझे सिर्फ Lahore की बात करें। मैंने आपको बाबरी मस्जिद का वाकया बताया कि वहां क्या हुआ, उसके ऊपर आपने कर ली माफी, आपने कर ली बात, हम बात हम बात यही बात कर रहे हैं।
Let's stick on Kashmir please. I would like to respond.
ये अब आप सिर्फ कश्मीर पे आ जाएं, कभी Junagadh पे चले जाएं, ये पाकिस्तान इंडिया रिलेशन में सब चीजें सब चीजें सब नहीं, सब प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था कि जी कहाँ से हम आगे जा सकते हैं, सोशली इन दोनों मुल्कों में लोगों की अपलिफ्टिंग के लिए क्या हो सकता है।
सवाल कश्मीर पे था तो मैं कश्मीर पे बात कर रहा हूँ, मैं पचास मौजू नहीं खोलूंगा यहाँ पे।
प्रोग्राम मेरे ख्याल में Shakil Chaudhary साहब ने यहाँ से आगाज किया था।
सर मैं रिस्पॉन्ड करूं प्लीज क्विकली, मैंने कितना टाइम लिया है आप देख लेना प्रोग्राम में, बहुत कम टाइम में अपनी बात कही है।
सवाल से सवाल निकलता है, गुफ्तगू से गुफ्तगू निकलती है।
कोफी अनान साहब ने,
अच्छा,
आप इसी पे नंबर बनाइए।
कोफी अनान साहब से जब ये सवाल पूछा गया था 2004 में कि आप ये बताएं कि यूएन रेजोल्यूशंस जो हैं प्लेबिसाइट के, उनके ऊपर यूएन की क्या पोजीशन है आज, तो उन्होंने कहा कि यूएन रेजोल्यूशंस अब ऑब्सोलीट हो गए हैं, उनका अब कोई मतलब नहीं है। अब भारत और पाकिस्तान को चाहिए कि वो शिमला मुआहदे के तहत आपस में अगर कोई बैठ के कोई हल निकालना चाहते हैं तो निकालें। आज यूएन रेजोल्यूशन के बारे में अब कोई बात नहीं हो सकती है। A lot of water has flown under the bridge since then. उसके पहले आप ये कहें कि जी हम पैंसठ की जंग करेंगे, जंग जीते तो कश्मीर ले लेंगे, जंग नहीं जीते, कश्मीर अगर जंग से हासिल ना हुआ तो फिर प्लेबिसाइट पे चले जाएंगे। ऐसा नहीं होता है। यूएन की रेजोल्यूशंस जो हैं, मेरी इनसे दरखास्त है बाकायदा यूएन की जो 47 के बाद में 57 रेजोल्यूशन है वो भी पढ़ें अपने बच्चों को, उसके बाद की जो जितनी भी रेजोल्यूशंस आई हैं 51, 80, 91, 96, 98, 122, 123, 126, 12, 209, 210, 211, 214, 215, 303 और 307, ये सारी की सारी रेजोल्यूशंस पढ़ के देख लें तो आपको पता लग जाएगा कि अब वो प्लेबिसाइट की जो जो रेजोल्यूशन थी 47, that is gone, that is done and dusted. You can't go back in history and ask for something that you had asked 70 years ago. जी।
अच्छा राना साहब, आपने जैसे कहा ना कि हम ठीक है फ्यूचर की बात करना चाह रहे थे, आपने कहा कि कश्मीर सबसे अहम इशू है, आपने बात शुरू की वहां प्लेबिसाइट नहीं करवाया इंडिया ने, इंडिया ने ये गलत किया, तो सर फिर उससे रिलेटेड इश्यूज भी तो जेर बहस आएंगे ना, उसमें Junagadh का मसला भी आएगा, हैदराबाद दक्कन का भी आएगा। तो सर एम्बेसडर शाहिद अमीन ने यह लिखा है कि पाकिस्तान ने गलती की Junagadh की एक्सेशन कबूल करके, उससे पाकिस्तान का जो केस था कश्मीर पे इरोड हो गया। आप इस बारे में क्या कहते हैं? और फिर जो ऑफर आई थी इंडिया की तरफ से, जितने लोगों ने उसको सब्सटेंशिएट किया है और वो पाकिस्तानी हैं, मैंने कभी कोई इंडियन इसको कोट नहीं किया, वो ये कहते हैं कि आपको प्लेट में रख के कश्मीर मिल रहा था, आपने नहीं लिया, आपकी नजर हैदराबाद दक्कन पे थी क्योंकि वो बहुत अमीर रियासत थी और वहां का जो वो जो रूलर था वो उस वक्त दुनिया का रिचेस्ट मैन था। 1937 में टाइम मैगजीन ने उसको रिचेस्ट मैन डिक्लेयर किया था दुनिया में। तो उस वक्त कश्मीर हमारे लिए शाहरग नहीं था। अगर हम कश्मीर को शाहरग समझते तो उस ऑफर को कबूल कर लेते और कोई लड़ाई झगड़ा कत्लो गारत ना होती। इस पे प्लीज कुछ तो कहिए, ब्रीफली कहिए।
आपकी सवाल पूरा हो गया, क्योंकि जब मैं जवाब देता हूं तो फिर आप कहते हैं कि जी आप मेरी बात मुकम्मल नहीं होने देते, ठीक है ना जी।
जी प्लीज, जी प्लीज।
अब बात ये हो रही है कि प्लेबिसाइट पहले तो अरविंद साहब को सबसे अच्छा नजर आ रहा था, हमने उस पर गुफ्तगू की। मैंने जब ये कहा कि इसके ऊपर गुफ्तगू शुरू कर लें, कोफी अन्नान पे चले गए। अभी जब दो साल पहले मकबूजा कश्मीर को अपनी स्टेट यूनियन बनाने का प्लान हुआ तो चाइना गया यू सिक्योरिटी काउंसिल में, पाकिस्तान तो मेंबर नहीं है, वहां वीटो करा देते कि जी ये किताबें खत्म हो गई हैं, अब ये हिस्ट्री खत्म हो गई है। ऐसा नहीं है, ये वहां पे भी मौजूद है, ये खत्म नहीं हुआ। इसका खत्म तभी मुमकिन होना है जब आपका और हमारा ये डिस्प्यूट किसी ना किसी गुफ्तगू के नतीजे में क्लियर होगा कि हाँ, पाकिस्तान और इंडिया ने दोनों ने क्या रास्ता चुनना है, क्या गुफ्तगू करनी है, तभी होगा। हम भी एग्जिस्ट करते हैं, आप भी एग्जिस्ट करते हैं, दोनों रियासतों को एग्जिस्ट एक दूसरे को समझते हुए जब हम ये समझ लेंगे, लेकिन अगर हम ये समझेंगे कि ये तो छोटा सा मुल्क है पाकिस्तान, इनको तो हमने दहशतगर्दी से, इनको हम साजिशों से मार देंगे, ख़त्म कर देंगे, जो कि की और पूरी को, कोशिश की कि जैसे अफगानिस्तान में से जो रोल प्ले किया बैठ के और अब तिलमिला रहे हैं, वही है ना, आपको एक इंटरनेशनली अमेरिका की तरफ से आशीर्वाद हासिल है। वहां तभी रास्ते मिले थे कि पाकिस्तान को खराब कर दिया जाए। किया पाकिस्तान को, पाकिस्तान में सत्तर हजार से ज्यादा लोग शहीद हो गए और वो आप लोगों को Jihad नजर आता है कि ये शहीद हो गए और आप लोग खुशी से बैठे हुए थे, क्योंकि वहां बॉर्डर पे बैठ के ये सारी हरकतें होती रही अफगानिस्तान के। मकबूजा कश्मीर में पाकिस्तान ने पचास दफा कहा कि आप बताएं कोई एक बंदा जब से ये तय हो गया, कोई ए, जब आपने वहां पे बारूदी सुरंगें भी लगा दी, सब कुछ कर लिया, कोई पकड़ के दिखाया आपने? जाली ऑपरेशन कर रहे होते हैं कि जी फलां अपने ही बंदे मार दिए, अपनी वर्दियां पहना के अपने ही नाम पे। ये सारी ब्लेम गेम चल रही है। अब आपको जब तक क्लैरिटी के साथ लोगों को मिला के बिठा के कि हाँ हमें तय करना है, उस वक्त तक ये तय नहीं होगा, वरना यही गुफ्तगू चलती रहेगी।
जो पोजीशन हमारी है वहां से रिकंसाइल करने के लिए आप अपनी शर्तों को मनवा नहीं सकते हैं।
अच्छा राना साहब,
आप मिडिल ग्राउंड भी नहीं तलाश रहे हैं।
अच्छा अरवंद एक मिनट,
मैं अगर मैं अगर एक स्टेटेड पॉलिसी के तहत एक और बड़ी बात कर दूं, इनसे तो नहीं होनी है, ये तो मुझे पता है, लग गया मुझे। एक और बड़ी बात कर दूं कि इंडियन गवर्नमेंट ने तो जब शिमला मुआहदा हुआ उस वक्त भी इंदिरा गांधी ने जुल्फिकार अली भुट्टो से ये कहा कि हम इस लाइन ऑफ कंट्रोल को इंटरनेशनल, उस जमाने में सीज फायर लाइन होती थी, हम इसको इंटरनेशनल बॉर्डर बना देते हैं और इस मसले को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर देते हैं। जिसके जवाब में जुल्फिकार अली भुट्टो ने कहा कि madam give me some time, give me six months time, मैं वापस जाऊं, मैं वहां जाके आवाम में थोड़ा माहौल बनाऊं। अगर मैंने आज यहाँ बैठ के और कोई अगर वादा कर दिया तो मुझे तो लोग नोच खाएंगे बाय द टाइम मैं पाकिस्तान वापस जाऊंगा। तो हल जो है मसले का, अगर आज भी आपकी गवर्नमेंट ये कहे कि we are willing to consider this LOC as the international border, Indian government का जो भी स्टांस हो वो उस स्टांस से बड़ा दिल दिखा के और मुमकिन है कि आपके साथ में इस इस मसले को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दें। क्या आप वो कर सकते हैं?
अच्छा ए, ए, एक मिनट सर, मैं मैं
जनाबे वाला, ये जो आप गुफ्तगू फरमा रहे हैं, क्लेम कश्मीर का है जो कि पूरा है, ये नहीं है कि जी जिसको आपने अपनी यूनियन का हिस्सा बना लिया उसे हम डिस्प्यूट।
अगर पूरा है तो फिर आओ ले लो आके। इस तरह से नहीं होता है सर।
सर, सर,
डिप्लोमेसी में बात जो है वो ले दे के मुक मुका के वो वो खत्म होती है, इस तरह से नहीं होती जैसे आप कर रहे हैं।
अच्छा एक मिनट सर,
एक सेकंड में may I ask, may I ask, हमारे पास झूठा है सच्चा है जो भी है, एक इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन है महाराजा का जिसको दुनिया मानती है।
तो
इनसे ये पूछे इनका क्या लीगल बेसिस है कश्मीर पे। When he comes, ask him this question, please. What nonsense here? What nonsense? What are you putting me through?
अच्छा जी कहाँ है?
He's gone. He's gone.
I can't, I can't see, I can't see him.
I think it's time to wind up. Well, I even I can't see him. He's gone.
No, he says he is there.
He, he's he's not there. I can't see him. Can you see him?
हेलो, हाँ
Shakeel साहब,
हाँ हाँ हाँ, मैं थोड़ा बिजी हूँ, थोड़ा सा ठहर जाओ फिर।
is he coming?
नहीं पता नहीं यार वो
Okay, I think it's time to wind up, Shakeel साहब. I've had enough of this man. Honestly speaking, and you know it. मैं Jihadi सोच ही कहूंगा ऐसे आदमी को जिसकी सोच ये होगी कि हिंदुओं मुसलमान, हिंदुओं सिखों को मारो वो ठीक है, हैं, बाकी सारा गलत है। दो बार अपोलोजाइज किया मैंने, एक बार जबान नहीं खुली उसकी।
जस्ट अ मिनट, आगे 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 जी, एक मिनट जी, एक मिनट मैं कर रहा हूँ,
मैग्नानिमिटी दिखानी पड़ती है थोड़ी।
तो मैं जवाब दूंगा आके।
एक मिनट जी, हाइट एक मिनट जी, एक मिनट।
दे दे सर, मैं यहीं बैठा हूं।
अच्छा, let me let me ask a question Rana साहब, सैयद अली गिलानी जो हैं जी, कैन यू हियर मी?
हेलो
आवाज आ रही है? हेलो
हेलो, मेरी आवाज आ रही है आपको?
जी जी, आई कैन हियर यू.
आ रही है।
आप मेरी बात सुन पा रहे हैं? हेलो,
हाँ जी, मैं आप दोनों को नहीं देख पा रहा। क्या आप? हाँ, मुझे अब आप नजर आ रहे हैं
अच्छा, आवाज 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 आ रही है ना? आवाज आ रही है ना?
जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है और आप, आप भी नजर आ रहे हैं, अरविंद नजर नहीं आ रहे मुझे।
ओके, चलें।
डजंट मैटर, आप सवाल करके खत्म करें सर।
हाँ, अच्छा, मैं मैं सवाल ये करना चाह रहा हूं। अच्छा राना साहब, सैयद अली गिलानी जो हैं पाकिस्तान में शायद सबसे पॉपुलर कश्मीरी लीडर थे, उनको सबसे जो आला अवार्ड है पाकिस्तान का वो भी दिया गया। उनका एक बड़ा मशहूर इंटरव्यू है जी,
आवाज ड्रॉप हो रही है सर, फिक, फिकरा समझ नहीं आ रहा।
अभी देखिए, ठीक है, सैयद अली गिलानी जी।
हाँ, कुछ बेहतर हुई है आवाज आपकी। नहीं नहीं, आवाज ड्रॉप हो रही है आपकी और मुझे अरविंद नजर भी नहीं आ रहे।
अच्छा
Shakeel साहब, I think it's time for you. हम दोनों यहां पर हैं, बात कहीं जान नहीं जा रही है।
अच्छा
I think you should say thank you and let's end it here.
अच्छा, एक मिनट, मैं सर एक, एक क्वेश्चन कर लूं sir. Syed, hello,
I think he is struggling with his connection.
वो मेरे ख्याल में वही है ना, इट गेट्स हीटेड अप, ये लैपटॉप वाला जो है ना।
आ गए। अच्छा राणा साहब, can you hear me now? Hello?
Hello
जी जी, आवाज आ रही है ना अभी?
जी शकील साहब,
अच्छा राणा साहब,
आपकी आवाज ड्रॉप होके आ रही है और आप दोनों की मुझे तस्वीर नजर नहीं आ रही, वीडियो पे नहीं है आप दोनों। अब आप शकील साहब नजर आ रहे हैं मुझे।
अच्छा बहरहाल हम तो आपको देख पा रहे हैं। तो राणा साहब, सैयद अली गिलानी ने ये कहा था एक अपने एक इंटरव्यू में,
सर नहीं आ रही, आपकी आवाज ड्रॉप हो रही है, आप नजर आ रहे हैं अरविंद नजर नहीं आ रहे। अब अरविंद भी नजर आ रहे हैं।
Sir I think it it doesn't matter अगर नजर नहीं भी आ रहे हैं तो शकील साहब वीडियो रिकॉर्डिंग पूरी हो रही है, मैं नहीं बोलूंगा बीच में, जब मुझे पूछेंगे आप तभी बोलूंगा। As long as you can see each other that's okay, let's continue.
okay Alright. तो राणा साहब, सैयद अली गिलानी ने ये अपने एक मशहूर इंटरव्यू में कहा था कि मुसलमान जो हैं वो किसी सेकुलर सिस्टम में गैर मुस्लिम्स के साथ नहीं रह सकते, ये ऐसे ही है जैसे एक मछली को सहरा में रहना पड़े, और वो दो कौमी नजरिए की बुनियाद पे कश्मीर के मसले का हल चाहते थे। जी
ये सर, सर मुझे दोबारा सवाल करेंगे तो समझ आएगी, मुझे समझ नहीं आई, आवाज ड्रॉप हो गई थी।
ओके, अभी देखिए आ रही आवाज? अच्छा, तो सैयद अली गिलानी जो सबसे मशहूर और पॉपुलर कश्मीरी लीडर थे पाकिस्तान में, उन्होंने एक दफ़ा कहा था कि मुसलमान जो हैं किसी गैर मुस्लिम मुआशरे में सेकुलर निज़ाम के तहत नहीं रह सकते, और वो दो कौमी नज़रिए के तहत मसला कश्मीर का हल चाहते थे।
आवाज आ रही है, अब आ रही है।
तो आप कैसे देखते हैं इसको कि क्या मसला कश्मीर का हल जो है, और वो वाहिद आदमी नहीं है, सरदार मसूद साहब जो हैं एजेके के जो फॉर्मर प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने भी बतौर प्रेसिडेंट कहा था कि दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पे कश्मीर के मसले का हल होना चाहिए। क्या आप इससे मुत्तफिक हैं?
देखें, दो कौमी नजरिए की बुनियाद पे तो पाकिस्तान वजूद में आया था, तो सबसे पहली बात तो ये है। लेकिन जो लास्ट बात अरविंद कर रहे थे, मुझे उसको जवाब देना है। सॉरी टू से, अगर वो आपके हिस्सा है जिसमें वो कह रहे थे नॉनसेंस है, तो नॉनसेंस मेरी तरफ से बिल्कुल नहीं है। ना मैं इस तरह का आदमी हूँ, ना इनको ऐसा फिक्रा कहना चाहिए था कि वो भाग गए चले गए, क्योंकि मैं मौजूद था, इनकी आवाज़ आ रही थी। अगर वो जाएगा तो ये जवाब जाना चाहिए, वरना मुझे कोई मसला नहीं है, ना मैं भागा हूँ। मुझे, मैंने पहले भी कहा था, बल्कि टाइम ले रहा था कि मुझे ऑफिस जाने दें, लेकिन चूंकि उनके टाइम के फ़र्क की वजह से मैं बैठ गया कि हाँ इतना लंबा मैं बैठना, इट्स ओके, पहली बात। दूसरी बात यह कि फिर ले लो कश्मीर, वो तो फिर हम लेंगे, मतलब आप अपने जोन में रहें, फिर वो तो जंग है और वो जारी रहेगी।
अच्छा अरविंद,
अब इनके सवाल का जवाब भी दे दें जो उन्होंने पूछा।
अच्छा तो मतलब दो कौमी नजरिए की बुनियाद पे चाह, चाहिए है कश्मीर का हल के नहीं? और राना साहब,
मैंने आपको क्या जवाब दिया? मैंने जवाब दिया आपके सवाल। अरविंद साहब आपको समझ नहीं आई शायद, मैंने शकील साहब के ही सवाल का जवाब पहले दिया, या
अच्छा
दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर पाकिस्तान वजूद में आया है।
आप तक पहुंच नहीं पाई आवाज। आपका, आप तक, आपको
अगर आप कश्मीर का हल भी दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर देखते हैं, सुनिए ना सर, इन्होंने ये भी कहा कि एक मुसलमान के लिए गैर मुस्लिम मुआशरे में रहना ठीक उसी तरह से है जैसे बिन पानी के मछली के है।
जो जी
ये कहना है सैयद अली गिलानी साहब का। तो आप ये कह रहे हैं कि कश्मीर का हल भी दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर ही होना चाहिए। Am I right sir?
ये आप अपनी मतलब की मानी ना पहनाएं। अली गिलानी साहब जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो बतौर मकबूजा कश्मीर में बैठ के एक पाकिस्तानी के कर रहे हैं। ये आप इसको पूरी दुनिया के साथ मुसलमान और मिलने जुलने को मत मिक्स करें। अपने सवाल के मानी बिल्कुल प्लीज उस तरह मनाएं।
मैंने अली सर ऐसा है, आप चाहें तो मैं डॉन का मैं
मेरा मुसलमान साथी आपके साथ न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में भी होगा, अमेरिका में भी होगा, वो पूरी दुनिया में होगा। ये नहीं है कि मुसलमान किसी और माशरे में नहीं रह सकता। वो एक खास तहरीक आज़ादी में बैठ के जिनको आप लोगों ने अपनी गिरफ्त में रख के मार दिया, ये उस शख्स की स्टेटमेंट है जिसको आज़ादी का नाम देने पे मुसलसल मसलूब रखा गया। ये अली गिलानी एक खास प्रोस्पेक्ट में बात कर रहे हैं। वो कह रहे, कहते रहे और उसी में वो शहीद हो गए कि मैं पाकिस्तानी हूं, हमें पाकिस्तान के साथ मिलना है। ये वहां की गुफ्तगू हो रही है, इसको सारी दुनिया के साथ प्लीज मत अटैच करें,
ये आर्टिकल सैयद अली गिलानी साहब का है, डॉन में छपा है, मैं एग्जैक्टली उसको कोट कर रहा हूं sir. Why aren't you answering a question?
क्योंकि मैंने अगर मुझसे ही पूछ रहे हैं तो मैंने आपको बता दिया कि अली गिलानी का प्रोस्पेक्ट वो है जो मकबूजा कश्मीर में एक शख्स बैठा है जो तहरीक जिद्दो आज़ादी की जिद्दोजहद चला रहा है और उसकी जिंदगी का वाहिद मकसद यही था कि मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान में चला जाए।
उन्होंने कश्मीर का हवाला देते हुए नहीं कहा सर, उन्होंने कहा है एक मुसलमान के लिए
अरे भाई अब आप अपनी मर्जी के
चले
गैर मुस्लिम मुआशरे में
जो बंदा, जो बंदा,
एक
रहना ठीक उसी
जो
मिनट,
तरह है जैसे बिन पानी के मछली के है।
भाई वो ये गैर मुस्लिम माशरे से निकल के ही तो पाकिस्तान बना ना।
ये वो वो बात वो बात कश्मीर के कॉन्टेक्स्ट में नहीं कर रहे हैं
इस तरह ना करें खुदा के लिए, ये इस तरह के ड्रामेबाजियां ना बनाएं आप। वो Pakistan के अंदर एक वो जो तहरीक चला रहे थे, वो तहरीक चला रहे थे, पता नहीं किन को बिठाया कि जो अपनी मतलब का मानी बना के मेरे मुंह से सुनना चाहते हैं, ऐसा मुमकिन नहीं है।
sir. This is quoted in Dawn Shakeel साहब, I am sure you have also read it.
अब सैयद अली गिलानी की
अच्छा
Shakeel साहब, have you not read this article?
गुफ्तगू और उनकी पूरी तहरीक पाकिस्तान में थी। वो पलने की तहरीक चला रहे थे, उनकी तमाम तर गुफ्तगू और महवर इसी बात पे था। आप जो मर्जी आर्टिकल उठा लें, वो जिद्दोजहद उनकी थी कि मकबूजा कश्मीर को इंडियन तसल्लुत से निकालना है, पाकिस्तान के साथ मिलाना है। वो जो लिखते थे, वो जो बोलते थे, वो सिर्फ यही था।
अच्छा
शकील साहब, let's stick to the question please.
Rana साहब, Rana साहब, उन्होंने ये जो बात की थी वो पूरे इंटरनेशनल कॉन्टेक्स्ट में की थी, सिर्फ ये नहीं कहा था कि कश्मीरी मुसलमान गैर मुस्लिम के साथ नहीं रह सकता। वो उनका आप इंटरव्यू देख लीजिए, मैं आपको लिंक भेज दूंगा। और सर आपने ये फरमाया कि पाकिस्तान दो कौमी नजरिए की बुनियाद पे वजूद में आया, तो सर आज जो इंडिया में 20-25 करोड़ मुसलमान हैं वो किस कौम से ताल्लुक रखते हैं, और जो पाकिस्तान में गैर मुस्लिम हैं क्या वो किसी गैर अलग कौम से ताल्लुक रखते हैं या वो पाकिस्तानी कौम का हिस्सा है? और इंडिया के मुसलमान जो हैं,
शकील साहब, मुझे तो
जी, इंडिया के मुसलमान,
मुझे तो मजा आ रहा है आपके इस तरह एक जहन बना के सवाल करने पे, मुझे तो बहुत मजा आ रहा है आपकी इस गुफ्तगू का। इंडिया के मुसलमान मुसलमान हैं और वो इंडियन शहरी हैं, जैसे वहां पे और अकलियतें हैं उसी तरह वो भी वहां रह रहे हैं। हाँ, वो अलग बात है कि उनके साथ जुल्म हो रहा है। अब आ, जो इंडियन ने नए कवानीन मुसलमानों के लिए भी बनाए हैं उसको ले आए, फिर उसके साथ के जी वो जो सवाल आप अली गिलानी में ढूंढ रहे थे कि सिर्फ मुसलमानों को शहरियत नहीं मिलेगी, और भाई ना दो, लेकिन इंटरनेशनली तो जस्टिफाई करोगे ना कि किसको आप, आपकी जहनीत का प्रचार हो रहा है कि आपकी स्टेट क्या करने जा रही है। गुफ्तगू को फिर इधर
May I ask a
मेरा
ले, अगर आप एक तरफ वो
question here please?
राणा साहब, राणा साहब, मेरा राणा साहब,
पीस पकड़ते हैं तो ये करते हैं, लेकिन मैं अब आपको एक बात बता दूं, मेरे पास इसलिए नहीं कि मैंने भागना है, मैं बिल्कुल नहीं भागने वाला। टाइम जितना आपने कहा था शकील साहब, उससे आधा घंटा ऊपर हो गया क्योंकि मुझे और जगह पहुंचना है।
राणा साहब, मेरा क्वेश्चन सर, मेरा क्वेश्चन और था, मेरा क्वेश्चन ये था इंडिया के मुसलमान किस कौम से ताल्लुक रखते हैं, क्या वो हिंदुस्तानी कौम का हिस्सा हैं या नहीं हैं, ये था क्वेश्चन। और पाकिस्तान के जो गैर मुस्लिम हैं वो पाकिस्तानी कौम का हिस्सा है।
वो हैं और मुसलमान हैं, और वो मुसलमान हैं। मैंने अली गिलानी के लिए कहा कि वो पाकिस्तानी थे, पाकिस्तानी शहीद होकर गए दुनिया से इंडियन फौज के हाथ में। वो मकबूजा कश्मीर के एक हुर्रियत पसंद लीडर थे, वो उस तहरीक को चला रहे थे, उनको उस तरह ले। ये सारी दुनिया की कहानियां जोड़ के इस तरह ना करें।
सर सर मेरा सवाल कुछ और था, आप जवाब कुछ और दे रहे हैं। मैं ये पूछ रहा हूं,
मैंने आपको सर, आपको मैंने जवाब पूरा दिया, मैंने आपको पूरा जवाब दिया कि वो इंडियंस हैं जो मुसलमान हैं, जो इंडिया में रह रहे हैं, क्यों नहीं है, और वो अपनी शनाख्त ये रखते हैं कि वो इंडियन कौम का हिस्सा होते हुए मुसलमान है।
इंडियन कौम का हिस्सा है ना, इंडियन कौम का हिस्सा है। अच्छा अरविंद, आप कंक्लूड करें प्लीज इसको।
मैंने कब कहा है कि वो पाकिस्तानी,
जी
जी, मैं कंक्लूड करना
मैंने कब कहा कि वो
जी
चाहता हूं
पाकिस्तानी है?
प्लीज।
और मैं इस तरह से कंक्लूड करूंगा कि हर बात, हर भारतीय शहरी जो भारत की ज्योग्राफियाई हुदूद में रहता है वो भारतीय है, वो हिंदुस्तानी है, ख्वाह उसका मजहब कोई भी हो। और मेरी ये तवक्को होगी कि पाकिस्तान के अंदर भी रहने वाला हर शख्स, चाहे उसका मजहब जो भी हो, वो वो भी उतना ही पाकिस्तानी है जितना कोई मुसलमान है। इस बारे में किसी को कोई शक, इसमें कोई किसी को शक नहीं होना चाहिए।
बिल्कुल एग्रीड,
इन्होंने बात करी सिटीजनशिप की कि भारत सिटीजनशिप मुसलमानों को दे रहा है या नहीं, सॉरी गैर मुसलमानों को दे रहा है, मुस्लिम को नहीं दे रहा है। मैं एक छोटा सा सवाल पूछना चाहता हूं, 1971 की जंग के बाद ईस्ट पाकिस्तान से जो बंगाली सॉरी जो बिहार जो जो बिहारी मुसलमान पाकिस्तान आए, आज उनको 50 साल हो चले हैं, लाखों की तादाद में है, कराची में रहते हैं। पाकिस्तान उनको सिटीजनशिप कब देगा? पॉइंट नंबर एक, वो मुसलमान भी हैं और वो दो कौमी नजरिए पर यकीन रखने वाले मुसलमान हैं।
उनको मिल चुकी है।
जो सर मैं जवाब सवाल पूरा कर लूं उसके बाद। और पॉइंट नंबर टू, आज भी बांग्लादेश के अंदर तकरीबन हाफ अ मिलियन ऐसे बिहारी मुस्लिम बैठे हैं, कैंपों में रहते हैं, जो ये कहते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है, जैसे सैयद अली गिलानी साहब कहते हैं। तो वो उन, उनको उनको बांग्लादेश की सिटीजनशिप मंजूर नहीं है। वो कहते हैं हमें नहीं चाहिए इस मुल्क की सिटीजनशिप, हमें चाहिए कि पाकिस्तान हमें यहां से एयरलिफ्ट करके और पाकिस्तान लेकर जाए। आप उनको अपने मुल्क में कब लेकर आ रहे हैं और जो बिहारी पचास साल से पाकिस्तान में उनको सिटीजनशिप कब दे रहे हैं?
आप कब जा रहे हैं मकबूजा कश्मीर से अपने फौजियों को लेके जहां पे बैठे हुए हैं कब्जा करके आपका और मेरा Bangladesh पे Bangladesh पे मेरा Control नहीं है सर जी।
सर मकबूजा कश्मीर पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है, ये लोग आपके मुल्क में बैठे हैं। Is this how you are going to respond to each and every question that has been put to you? The people who are living in Pakistan, who have been living there for the last 50 years, they were Muslims.
मैंने आपको जवाब बता दिया कि बांग्लादेश आपका मुल्क नहीं है, आपका मुल्क, आपका Bangladesh Bangladesh आपका मुल्क नहीं है, आपके पेट में दर्द नहीं होना चाहिए।
Is this how you're going to respond?
आपने जो जुल्म रवा रखा हुआ है मकबूजा कश्मीर में, आप उस पर बात
Or let or stop, stop it now.
हाँ,
Please stop it.
आपको मैंने सबके लिए यार प्लीज, आप क्या बात, क्या
Shakeel Sahab, it's time to wind up. He is not willing to answer a single question
क्या?
गुफ्तगू कर रहे हैं यार?
here.
मतलब जो आपको बताया कि बिहारियों को शनाख्त मिल चुकी है जो पाकिस्तान में मौजूद है, आपको नहीं पता है। मैं अब उसके क्या जवाब दूं?
नहीं मिली है। और या मकबूल जान साहब ने ऑन रिकॉर्ड मुझे ये बात कही है कि हम शर्मिंदा हैं इस बात के लिए कि उनको सिटीजनशिप नहीं दी गई है।
वो उनके लिए बात की है जो बांग्लादेश में बैठे हैं।
उन्होंने मेरा सवाल बिहारी मुसलमानों के लिए है जो पाकिस्तान में रहते हैं। ये ये बात बिल्कुल it is on the fact on the
अब यूं
अच्छा
on the record sir.
यहाँ पे बहुत ज्यादा लोग आए हैं जो बाद में
आप बात क्या कर रहे हैं शकील साहब? I am I am I
जी
आए हैं, जिनका अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ, क्योंकि बिल्कुल क्लियर बात है, इनको जो जवाब सवाल नहीं आता मकबूजा कश्मीर पे तो ये साइडों पे भाग जाते हैं।
am now about to say goodbye, please. He is not answering a single question here. क्या मकबूजा कश्मीर, मकबूजा कश्मीर आपके पास है, आजाद कश्मीर रख, उनका नाम रख देने से
चले,
तो भाई हम आपको कह रहे हैं मकबूजा
कोई आजाद नहीं हो जाता है।
yes,
Kashmir आपके, आप लोगों ने उसे कब्जा किया है, जुल्म इतना किया है कि उनके अंदर उनका जीना
हमारे यहाँ पे असेंबलियों में जो इलेक्शन लड़ते हैं कश्मीर में, उनको हिंदुस्तान के लिए पहले वफादारी का सर्टिफिकेट पे साइन नहीं करना पड़ता है,
one one
दोभर किया हुआ है।
ऐसा आप
और
person at a time.
करवाते हैं अपनी तरफ कश्मीरियों से।
वो जो आप प्लेबिसाइट की गुफ्तगू फरमा रहे थे, उसी के लिए आपने अब डोमिसाइल देना शुरू कर दिया।
What the hell are you talking about? शर्म करो,
यार आप
नहीं,
कोस पानी
गलत, आप
प्लीज,
मिले तो चुल्लू भर पानी में लेके डूब मरो।
बकवास कर रहे हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं, वही
या
दो घंटे
इंटरव्यू
please,
बर्बाद कर दिए आपने, एक सवाल का जवाब नहीं दिया है।
उसी इस उसी बकवास शिप पे आ गए हैं जो आप लोगों को मिलती है,
please,
What nonsense is
जो आपकी घुटी
one person
this यार?
में पड़ी हुई है झूठ, आप वो बोल रहे हैं, ये Nonsense बोल रहे हैं।
He is not answering a single question here.
Shakil Chaudhary साहब, मैं आपसे कह रहा हूं, आपने बिल्कुल गलत,
please.
क्या कह रहे हो? पहले जाके किताबें पढ़ो, कोई थोड़ा कोई चीजों का मुताला करें साहब।
आप वन वे रहे हैं इस प्रोग्राम के अंदर। ये क्या क्या फजूल आदमी बिठाया है जो
प्लीज
आपको ना आपको कख नहीं पता है, ना आगे का पता है ना पीछे का पता है।
अपनी कभी कभी लगता है कि बहुत सुस्ता आदमी है, अपने आप को दुनिया का सबसे सुस्ता आदमी साबित करता है और कभी नॉनसेंस गुफ्तगू करने लग जाता है, दूसरों को हेल में कहता है तुम हो हेल में,
प्लीज
What the what the hell are you talking about?
तुमने लोगों को हेल में रखा हुआ है।
प्लीज
यार क्या ये फजूल आदमी बिठाया है? शकील साहब आपका प्रोग्राम तो बिक जाएगा,
फजूल मैं नहीं हूं, फजूल आप हैं,
प्लीज
लेकिन ये गुफ्तगू क्या है, किस किस्म की गुफ्तगू है?
फजूल आप हैं। आपने आपने
क्या आप वन वे गुफ्तगू
यार बस करें ना प्लीज,
पंजाब से
करके आप
बस करें प्लीज
सिखों और हिंदुओं को मारे जाने पर, भगाए जाने पर एक बार माफी का इजहार नहीं किया।
दोनों ने एक ड्रामा क्रिएट किया है? आपका प्रोग्राम बिक जाएगा, मुझे पता है। ज़ाहिर है एक गुफ्तगू शुरू हुई है, आप लोगों का
People are going to जज it कि फजूल
प्लीज
एक अच्छा एजेंडा था कि आप अपनी मर्जी का जवाब लेना चाहते हैं किसी
कौन है, मैं हूं या आप हैं। शकील साहब प्लीज,
प्लीज
को भी बुला के मेहमान। ऐसा नहीं हो सकता कि आप जो पढ़ें और सुने उसका जवाब आपको आके आपका मेहमान दे दे तो बहुत अच्छा है, नहीं दे तो वो नॉनसेंस है, उसकी
अच्छा please
शकील साहब please say thank you and please.
फलानी खिलाफ है, उसकी ये ठीक है। और यार छोड़ दो भाई, हाँ आप गल करें Shakil Chaudhary साहब से जो बात करनी है, क्योंकि मुझे
हो, हो गई है, पता लग गया है आपको
please
इस तरह के फजूल
इतने पानी में कितना गुस्सा है। रहने दे
please
आदमी से बात ही नहीं करनी।
सर, बहुत टाइम बर्बाद कर दिया। You are testing the patience of not just
नॉनसेंस आदमी है, बहुत फजूल आदमी है ये,
please
me but also the audience here.
मुझे तो पता ही नहीं था इसका। शकील साहब मुझे तो आपके ऊपर आ रहा है गुस्सा कि ये क्या किया आपने, प्रोग्राम
please
आपके ऊपर इनको पहले पहले से गुस्सा आया हुआ है, तभी
इसको कंडक्ट करना चाहिए था,
यार गुस्से को छोड़े प्लीज प्लीज
इनसे लड़ बैठे थे आप, पहले से गुस्सा आया हुआ है।
क्योंकि आप तो एक साइड पे चले गए ना, आप होस्ट थे, आप तो उस उस एजेंडे पे थे जिसको ये अरविंद बेच रहे हैं बस।
प्लीज प्लीज इसी
शकील साहब, I have to go now, please for God sake stop this man.
इसी के साथ मैं आप दोनों से Arvind Saharan और राना Aamir Ilyas Rana से इजाजत चाहता हूं। इसी के साथ आपके दोबारा कहता हूं, इसी के साथ मैं Arvind Saharan और Aamir Ilyas Rana से शुक्रिया के साथ खुदा हाफिज कहता हूं। उम्मीद है कि हम दोबारा भी कुछ, कुछ ना कुछ गुफ्तगू कर सकेंगे। खुदा हाफिज।
Thank you Shakeel साहब।
My apologies, gentlemen, it got so heated up.